हेलो बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे Gauss's Law की, बहुत ही फेमस लॉ, बहुत ही शानदार लॉ। इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो Gauss's Law क्या होता है, उसका डेरिवेशन कूलॉम्ब्स लॉ से, कूलॉम्ब्स लॉ का डेरिवेशन Gauss's Law से, और फिर Gauss's Law में की पॉइंट्स इंपॉर्टेंट सात आठ पॉइंट्स हैं वो जानना जरूरी है। कुछ छोटे छोटे के दो दो नंबर वाले सवाल और उसके बाद बड़े सवाल, यानी पूरी चीज कवर हो जाएगी Gauss's Law की। और हंड्रेड परसेंट मेरा वादा है कि ये जो वीडियो है आपके दिमाग में Gauss's Law की पिक्चर को एक क्रिस्टल क्लियर कर देगा। ऐसा हो नहीं सकता कि Gauss's Law आप क्लैरिटी से समझ ना पाएं। बात को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात कि इन वीडियो लेक्चर्स को सीरियल वाइज देखिएगा, सीक्वेंस में देखिएगा, जिससे सारे कॉन्सेप्ट एक के बाद एक क्लैरिटी के साथ आते रहे। आप बोर्ड्स में तो अच्छा परफॉर्म करें करें, साथ में JEE में या NEET एग्जामिनेशंस में सुपर परफॉर्मेंस आपकी फिजिक्स में आए। चलिए बात को शुरू करते हैं जिससे कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो सके। तो Gauss's Law की बात करते हैं। अब Gauss's Law क्या है, देखिए ये तो जो बात लिखी है मैं समझाता हूं, फिर पढ़ के दिखाऊंगा आपको। देखिए Gauss's Law कूलॉम्ब्स लॉ का अल्टरनेटिव फॉर्म है। अल्टरनेटिव फॉर्म का कहने का मतलब क्या होता है? कहने का मतलब ये होता है कि जो काम कूलॉम्ब्स लॉ करता है वही काम हमारा Gauss's Law करेगा। अब एक नेचुरल क्वेश्चन आपके दिमाग में उठ सकता है कि सर एक काम को करने के लिए जब कूलॉम्ब्स लॉ था ही तो Gauss's Law क्यों मेरे पल्ले बांधा जा रहा है? जी नहीं, Gauss's Law में एक, एक बड़ी सुंदर बात क्या है कि Gauss's Law है तो कूलॉम्ब्स लॉ का एकदम अल्टरनेट फॉर्म, मतलब वही काम करता है, लेकिन अगर सिमेट्रिसिटी जोड़ दी जाए, सिमेट्रिसिटी क्या होती है मैं दिखाऊंगा, सिमेट्रिसिटी जोड़ दी जाए तो ये एक लीथल वेपन बन जाता है। लीथल वेपन मतलब एक ऐसा धारदार हथियार जो वार करके ही रहेगा। और इसका फायदा क्या होता है कि जो सवाल आप या जो प्रॉब्लम्स को आप, जो चैलेंजेस को आप कूलॉम्ब्स लॉ से दो-दो पन्ने में सॉल्व करते हैं, ये सिमेट्रिसिटी होने के बाद चार लाइनों में सॉल्व कर देता है, एफर्टलेसली, बिना कोई मेहनत किए, या कह लीजिए बहुत थोड़ी सी मेहनत किए, एफर्टलेसली। इसलिए इसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है और बहुत ज्यादा काम का है। मेरे ख्याल से इन बात से आप समझ गए होंगे कि Gauss's Law है तो कूलॉम्ब्स लॉ का भाई, <laughs> लेकिन सिमेट्रिसिटी में बहुत काम आता है, ये बहुत कम मेहनत से फटाक से रिजल्ट देता है। चलिए देखते हैं क्या लिखा हुआ है थ्योरी के हिसाब से। Gauss's law is a alternate form of Coulomb's law. ये ध्यान रखिएगा, ये कूलॉम्ब्स लॉ का अल्टरनेट फॉर्म है, क्योंकि मैग्नेटिज्म में पढ़ेंगे तो बायो-सावर्ट्स लॉ का भी कुछ अल्टरनेट फॉर्म दिखाऊंगा, यहां बात इसलिए कर रहा हूं। ऑल्दो यद्यपि Although completely equivalent Coulomb's law provides a different way to express the relationship between electric charge and electric field. और ये रिलेशनशिप क्या भाई, कूलॉम्ब्स लॉ भी तो यही करता था कि इलेक्ट्रिक चार्ज और इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में रिलेशनशिप एस्टैब्लिश करता था। और आप जानते थे कि F is equal to, अगर कोई चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड में Q है तो Q into E, Q1 कह देता हूं, Q1 है तो ये फोर्स लगता है। और इलेक्ट्रिक फील्ड आइसोलेटेड चार्ज के लिए one upon four pi epsilon naught और Q अपॉन आर स्क्वायर लिख सकते थे आप। E पता है तो Q ही निकाल दो। यहीं पर यहां पर भी आप क्या देखेंगे कि जो रिलेशनशिप है वो फ्लक्स के फॉर्म में, और अभी आप देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में E डॉट डी एस करके वैल्यू लिखी जाएगी। तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और फ्लक्स बेस में रिलेशन है और अल्टीमेटली ये रिलेशन चार्ज में जाके जुड़ जाता है, कंबाइंड हो जाता है। तो वही चीज ये भी देता है। एक बात ध्यान रखिएगा जो मैं बताऊंगा अभी लेक्चर के दौरान कई बार जैसे दिमाग में चला जाए, ये एक फंडामेंटल लॉ है, जैसे कूलॉम्ब्स लॉ है। फंडामेंटल लॉ का मतलब क्या होता है कि ये किन्हीं भी सिचुएशंस में सही साबित होगा, ये हर जगह वैलिड होगा। क्या कैसी वैलिडिटी की बात कर रहे हैं, आगे जैसे जैसे चर्चा बढ़ेगी मैं शानदार तरीके से प्यार से आपको बताता रहूंगा। तो बात समझ में आई कि Gauss's Law कि ये कूलॉम्ब्स लॉ का सगा भाई है। <laughs> अब Gauss's Law है क्या, इसकी कुछ खूबसूरत बातें। तो Gauss's Law क्या बताता है, देखिए ये मैथमेटिकल अप्रोच लिखी हुई है, बड़ी सिंपल सी दो लाइनें, लंबी लिख दीजिए तो एक line. Gauss's theorem states that the total flux, ध्यान दीजिएगा फ्लक्स प्रीवियस लेक्चर में आप समझ चुके हैं, total flux through a close surface, ये कीवर्ड्स हैं। ये किस बारे में बोलेगा, हमेशा क्लोज सरफेस के बारे में। मैं लिख देता हूं, दिमाग में जाना चाहिए। Gauss's Law जब भी लगाएंगे तो हमारा ये क्लोज सरफेस पे ही लगेगा। तो total flux through a close surface is one upon epsilon naught times the net charge enclosed by the close surface. और मैथमेटिकली ये एक्सप्रेशन है, क्या मतलब है अभी समझ में आने वाला है आपके। देखिए ये एक्सप्रेशन के हिसाब से लिखा हुआ है कि अगर मैं चार्ज यहां पर देखिए Q ले लिया हूं और यहां पर एक क्लोज सरफेस मैंने बना दी है, ये जो क्लोज सरफेस हमने बनाई है ये हाइपोथेटिकल है, इमेजिनरी है, और इसी सरफेस को आप बोलेंगे गॉसियन सरफेस। यहां पर सिमेट्रिसिटी के लिए मैंने स्फेरिकल मतलब फुटबॉल शेप में बनाई है और इसको कह देना चाहिए मुझे स्फेरिकल। और जिस सरफेस को आप इमेजिन करते हैं बात को कंबाइंड करने के लिए उसे हम बोलते हैं गॉसियन सरफेस। ये एक कोई रियल सरफेस होना जरूरी नहीं है, ये इमेजिनरी सरफेस होती है, आप कुछ भी सोच सकते हैं। इसके बारे में भी कुछ स्पेशल चीजें हैं जो आगे लेक्चर्स में बताऊंगा मैं। तो ये आपने क्लोज सरफेस फुटबॉल नुमा ट्रीट कर लिया, सोच लिया, उसके बीच में सेंटर पर एक चार्ज क्यू रख दिया है। तो इस क्लोज सरफेस से, ये जो एस का सरफेस एरिया है इस क्लोज सरफेस से, इससे टोटल फ्लक्स लिंक कितना होगा? तो इन्होंने कहा कि जो टोटल फ्लक्स लिंक होगा वो क्यू इनसाइड, इनसाइड मतलब इस क्लोज सरफेस के अंदर जो चार्ज है, है तो क्यू इस समय, तो यहां आ जाएगा Q upon epsilon naught times होगा। तो Q upon epsilon naught times total flux linked होगा। और फ्लक्स की एक डेफिनेशन हम जानते ही हैं कि फ्लक्स निकालते वक्त अगर क्लोज इंटीग्रेशन कर दें क्लोज सरफेस पे, तो E डॉट ds की वैल्यू निकालें तो ये भी हमारा क्या होता है, फ्लक्स के बराबर। तो बस यही स्टेटमेंट देखिए लिख दिया गया है mathematically, this is the Gauss's law या this is the Gauss's theorem. तो Gauss's Law या Gauss's theorem लिखी जाए तो बिल्कुल नहीं घबराना है। अब इसको मैं और डिटेल में आपको बताता चलूंगा। देखिए जैसे कि यहां पर मैं कुछ बातें बता दूं, आगे फिर रिपीट करूंगा जिससे आपके दिमाग में घुस जाए। <laughs> यहां पर बात कर रहा हूं कि मान लीजिए जो क्लोज सरफेस हम लेते हैं ना, ये जैसे चार्ज हमने लिया सपोज करिए, तो मैंने तो यहां स्फेरिकल लिया था साहब, और यहां पर मान लीजिए दो कूलाम का चार्ज है और माइनस तीन कूलाम का चार्ज है, कहीं पर भी है, क्लोज सरफेस के अंदर कहीं पर भी चार्ज है, दो कूलाम लिख देना चाहिए। तो इससे टोटल फ्लक्स लिंक्ड किया, इसका सेंटर बना दो एक, ठीक। तो टोटल फ्लक्स लिंक कितना होगा इस स्फेरिकल फुटबॉल नुमा सरफेस से, हम जानते हैं Q inside upon epsilon naught. तो मैं सीधे लिख सकता हूं plus two Q minus three coulomb, C लिखो ना लिखो, आ, मेरे ख्याल से इसको हटा दूं, आप समझ ही रहे हैं सी लिखा हुआ है, अपॉन एप्सिलॉन नॉट, मतलब वैल्यू कितनी होगी one minus one upon epsilon naught. Charge, net charge लेते हैं इसके अंदर Q inside the close surface हम नेट चार्ज लेते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा कि यहां पर ये जो सरफेस है, ये सरफेस का शेप मैटर नहीं करता। अगर इसकी जगह मैं कोई ऐसा शेप ले लूं, अमीबा टाइप का शेप, और यहां पर दो कूलाम और माइनस तीन कूलाम लिखूं, सेंटर वेंटर हो चाहे ना हो इसका, तो भी जो लिंक्ड मामला होगा फ्लक्स वो इतना ही होगा। हां, इसमें दिक्कत क्या होगी कि अगर मैं इंटीग्रेशन करके E डॉट ds निकालने की कोशिश करूं फ्लक्स के लिए, भाई फ्लक्स की वैल्यू तो हम जान गए कि ये Q inside वो आएगी Q inside upon epsilon naught, ये तो पता है। इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे छक्के छूट जाएंगे। क्यों? क्योंकि हर जगह Electric field समझना और इसके एरिया वेक्टर के बीच में हर जगह कहानी अलग-अलग होने वाली है। बात समझ में आ रही होगी। इसलिए हम क्या करते हैं, स्फेरिकल सरफेस लेते हैं जिससे हमारा ये कैलकुलेशन आसान हो जाए। बात समझ में आई? कुछ और बातें इंपॉर्टेंट बताते हैं जो आगे इस्तेमाल भी करेंगे कि इस, इस फॉर्मूले में जो Gauss law लिखा हुआ है, इस Gauss law में ये जो Electric field होता है, ये Electric field अगर मैं इस डायग्राम में ही एक चार्ज और लगा दूं यहां, मान लीजिए फोर कूलाम का चार्ज बाहर है, इस क्लोज सरफेस से बाहर, और यहां पर Electric field की बात करूं इस सरफेस पर, तो Electric field यहां जो बन रहा होगा उसको कंट्रीब्यूट करेंगे ये तीनों खिलाड़ी। ये जो Electric field है, ये Electric field को कंट्रीब्यूशन कौन करता है? जितने भी चार्जेस अवेलेबल हैं, चाहे वो इनसाइड हो चाहे वो आउटसाइड हो। बात समझ में आ रही है? सभी चार्ज मिलकर Electric field बनावेंगे। लेकिन ये क्यू इनसाइड जो है, फ्लक्स में किसका कंट्रीब्यूशन रहेगा? फ्लक्स में कंट्रीब्यूशन केवल इनसाइड वाले चार्जेस का रहता है। यानी ये फ्लक्स का एसोसिएशन, ये फ्लक्स का एसोसिएशन, मैं डायग्राम नहीं खींच रहा हूं, फ्लक्स के एसोसिएशन की कहानी क्यू इनसाइड से ही रहेगी। ओके, जो क्लोज सरफेस के बाहर चार्ज होता है उसका नेट फ्लक्स इस क्लोज सरफेस में कंट्रीब्यूशन शून्य होता है। आप जानते ही हैं कि कोई भी क्लोज सरफेस अगर यहां पे, यहां पे भी लिख दूं, चार कूलाम का, चार कूलाम का चार्ज अगर लगा दूं या यही बात कर लूं, तो जो फ्लक्स लाइन इसमें घुसेंगी, यहां मान लो घुस रही हैं और यहां निकल रही हैं, तो जितनी भी फ्लक्स वाली लाइन जाएंगी उतनी ही बाहर निकलेंगी। तो ये पहले भी समझ चुके हैं फ्लक्स वाले केस में कि क्लोज सरफेस के बाहर अगर कोई इलेक्ट्रिक चार्ज है तो क्लोज सरफेस में उसका कंट्रीब्यूशन फ्लक्स के कॉन्टेक्स्ट में शून्य होता है। तो इस वजह से ये फ्लक्स केवल Q inside will contribute in that flux and electric field में कंट्रीब्यूशन इन सभी का पाया जाएगा, चाहे वो अंदर हो चाहे वो बाहर हो। तो अभी के लिए इतनी बात बिल्कुल बढ़िया तरीके से समझ में आती है, आगे छोटे छोटे पॉइंट्स और आएंगे, बहुत सुंदर तरीके से इसको करते चलेंगे। तो मेरे ख्याल से ये बात आप क्लैरिटी के साथ समझ गए हैं कि Gauss's Law हमारे लिए क्या है और कैसे कितने सुंदर तरीके से काम करेगी, ये आपकी पिक्चर में अभी आता जाएगा। तो चलिए अगली स्लाइड को बात करते हैं, जहां पर आता है प्रूफ ऑफ Gauss's Law. वो भी किसकी मदद से हम लोग करने वाले हैं? कूलॉम्ब्स लॉ की मदद से। तो यहां पर हम लोग ये प्रूफ करेंगे और इस प्रूफ को हम लोग तीन स्टेजेस में देखेंगे। What we are doing here, हम लोग Gauss Law को प्रूफ कर रहे हैं कूलॉम्ब्स लॉ की मदद से। मैं छोटा सा यहां लिख दूं, Gauss Law को जो प्रूफ कर रहे हैं वो कूलॉम्ब्स लॉ की मदद से प्रूफ कर रहे हैं। केस नंबर वन, तीन केसेस लेंगे। एक केस लेंगे आइसोलेटेड चार्ज जो इनसाइड द क्लोज सरफेस है, फिर आइसोलेटेड चार्ज जो आउटसाइड द क्लोज सरफेस है, और फिर मिक्स्ड चार्जेस, कुछ अंदर कुछ बाहर। और तीनों ही दशाओं में हम देखेंगे कि हमारा कूलॉम्ब्स लॉ का इस्तेमाल करते हुए हम Gauss Law को प्रूफ कर सकते हैं। तो डिटेल में बात करेंगे जिससे आपका कॉन्सेप्ट सुपर सुपर स्ट्रांग हो जाए। आइए साहब फटाफट बात करते हैं। तो केस नंबर वन, कोर्ट में केस लगाया जाए तो कोर्ट में केस जब लग गया है तो केस है क्या? फ्लक्स ड्यू टू, इसको कलर बदलूंगा, flux due to isolated charge inside the inside the closed surface. Isolated तो है यानी सिंगल चार्ज है, आइसोलेटेड लिख दीजिए या यहां पर पॉइंट चार्ज लिख दीजिए या आप सिंगल चार्ज लिख दीजिए, बात आप समझिएगा, और है वो अंदर। तो यहां पर हम एक कंसीडर कर लेते हैं एक क्लोज सरफेस, सपोज मान लीजिए स्फेरिकल क्लोज सरफेस में ट्रीट कर रहा हूं अभी सिमेट्रिसिटी के लिए, जिसे आसानी से निकाला जा सके। फिर देखिए मजा आने वाला है। और इसके सेंटर पर मैं एक चार्ज रख देता हूं प्लस क्यू। भाई इनसाइड है ना, तो इनसाइड में इस क्लोज सरफेस के अंदर, what is this, this is a close surface. और जो क्लोज सरफेस आप इमेजिन करते हैं उसे ही गॉसियन सरफेस बोलते हैं। तो ये क्या हो गया, spherical, spherical Gaussian surface, Gaussian surface, जो भी सरफेस आप इमेजिनरी करेंगे साहब, बात समझ में आती है। अब यहां पर थोड़ी और चर्चा, अब इस बात को देखते हुए क्या करेंगे कि इसके सरफेस पर, फुटबॉल नुमा सरफेस है, फुटबॉल, यहां एक पैच ले लेते हैं छोटा सा, जिसका surface area, elemental surface area है ds। बात समझ में आई होगी। अब यहां से जो Electric field, आप जानते हैं फुटबॉल के ऊपर जो Electric field बनेगा वो Electric field का डायरेक्शन भी ऐसा होगा, रेडली आउटवर्ड, और साथ में एरिया वेक्टर का भी डायरेक्शन इसी डायरेक्शन में होगा। तो इन दोनों में बनने वाला थीटा कितना होगा, शून्य डिग्री। समझ गए आप, ठीक। अब मैं यहां कूलॉम्ब्स लॉ की मदद से, with the help of Coulomb's law मैं लिख देता हूं, या फ्रॉम कूलॉम्ब्स लॉ लिख दो, चलो with the help of Coulomb's law हम बड़े प्रेम प्रेम से लिख सकते हैं इस पॉइंट पर Electric field कितना होगा। वो Electric field होगा E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये आर इसकी रेडियस है स्फीयर की। बहुत शानदार तरीके से आपने इसको लिख दिया बिना किसी परेशानी के। ये कहां से लिखा है, देखिए कूलॉम्ब्स लॉ से मदद ली है, इसलिए कूलॉम्ब्स लॉ से Gauss law प्रूफ करने की तरफ बढ़ रहे हैं। अब हम लोग छोटा सा फ्लक्स जो इस वाले से एसोसिएटेड है वो निकालेंगे। तो small flux, small d phi flux associated या लिंक्ड, लिंक्ड विथ सरफेस कौन सी हो गई, ds। इस वाले से एसोसिएटेड फ्लक्स कितना है, तो मैं लिख दूंगा d phi is equal to E dot D S, जिसे आप लिखते थे E डॉट डी एस, और इसे बड़े प्रेम से लिख सकते हैं E D S cos theta. अब कॉस थीटा में थीटा है शून्य, तो E D S cos zero जो हो जाएगा ई डी एस। बात समझ में आई होगी, थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे। अब यहां पर हमें पूरा फ्लक्स निकालने का कलर बदलते हैं। अगर फ्लक्स निकालना चाहते हैं टोटल, तो हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे, इंटीग्रेट उधर भी करेंगे तो ये रहा ई डी एस। अब इलेक्ट्रिक फील्ड देखिए, हर जगह कहीं भी आर डिस्टेंस पे स्फीयर पे हर जगह उसका मैग्नीट्यूड सेम रहने वाला है, यहां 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 यहां, तो ये कांस्टेंट है, ये तो मैग्नीट्यूड है, तो कांस्टेंट होने की वजह से ये चला जाएगा बाहर और ये क्लोज सरफेस में ds का एरिया क्या होगा। आप जानते हैं कि जो स्फीयर का एरिया होता है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो इसको मैं फोर पाई आर स्क्वायर लिख देता हूं। तो ये देखिए वैल्यू हो गई phi is equal to E into four pi par pi square. Electric field Gauss law से ये, कूलम्ब्स लॉ से ये निकला था, इसकी वैल्यू पुट कर दो, कलर को चेंज कर रहा हूं, one upon four pi epsilon naught Q upon R square into ये वैल्यू हो गई फोर पाई आर स्क्वायर. अब यहां पर देखिए जो फोर पाई आर स्क्वायर इससे कैंसिल हो गया और वैल्यू क्या आ गई क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो देखिए प्रूफ हो गया, यही तो है, phi is equal to Q upon epsilon naught, और क्यू इनसाइड तो हमारा था ही। तो इस केस में देखिए हमारा जब एक point charge inside the close surface है तो ये प्रूव हो जाता है। अब दूसरा मुद्दा उठता है कि भाई जो गॉस साहब बता गए उन्होंने तो शेप का जिक्र नहीं किया, उन्होंने कहा शेप जरूरी थोड़ी कि स्फेरिकल लो, टेढ़ा मेढ़ा भी होगा तो भी आना चाहिए, सही होना चाहिए। तो अब आप देखिए यहां पर इसी डायग्राम में अभी जगह है वहां कि अगर मैं यहां पर कुछ एक अजीबो गरीब क्लोज सरफेस ले लूं इस तरह की, तो भी आप क्या देखेंगे कि जो फील्ड लाइंस ये जो निकल रही थी इलेक्ट्रिक फ्लक्स पूरे स्फीयर से, वही सारी की सारी इससे भी निकल रही हैं। यानी जो फ्लक्स लिंक्ड था हमारा स्फीयर से, वही फ्लक्स लिंक्ड हो जाएगा इस, इस एनी सरफेस से, एनी क्लोज सरफेस से, कैसी भी क्लोज सरफेस हो। तो इस वजह से इसमें इस शेप का मैटर खत्म हो गया। मतलब कोई भी क्लोज सरफेस हो, उससे अगर वो क्लोज सरफेस के अंदर इलेक्ट्रिक चार्ज है तो Q inside upon epsilon naught को प्रूफ हम कर पा रहे हैं। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई आपको। अब स्टेप नंबर टू की तरफ चलते हैं। जब हमारा चार्ज आउटसाइड है तो केस दूसरा लगाया जाए, इसको थोड़ा ऊपर लेके जाते हैं, फटाफट करेंगे, देखिए कितना बेहतरीन ढंग से समझ में आने वाला है। केस टू की बात करते हैं तो flux due to flux due to point charge point charge outside, अब इस समय आउटसाइड दी क्लोज सरफेस का जिक्र किया जा रहा है, तो क्लोज सरफेस, तो क्लोज सरफेस हम ले लेते हैं एक, कोई भी क्लोज सरफेस ले लीजिए, ये क्लोज सरफेस हो गई, कोई चार्ज हमारा बाहर रख लेते हैं, बाहर रख लेते हैं, मान लीजिए प्लस क्यू चार्ज बाहर रख लिया। अब ये चार्ज जो होगा ये तो चारों तरफ, मान लीजिए ये चार्ज है तो चारों तरफ रेडियली आउटवर्ड Electric field निकालेगा, तो ये अपना इस तरफ, इस तरफ, हर तरफ इस तरीके से निकालेगा। जो भी इसको निकाल, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जहां भी जा रही हैं, और भी बना दीजिए कुछ, इतने से समझ में आपको आ जाएगा। अब इस दशा में हमें ये क्लोज सरफेस था एस, हमको ये पहले से मालूम है कि इस क्लोज सरफेस में अगर कोई चार्ज बाहर रहता है तो जितनी पेनिट्रेट करती हैं लाइनें उतनी ही बाहर जाती हैं यहां पर, यानी incoming flux is equal to outgoing flux. तो नेट फ्लक्स कितना होगा, क्योंकि इनकमिंग को क्लोज सरफेस के लिए निगेटिव देते हैं, प्रीवियस लेक्चर में बताया है, और आउटगोइंग के प्लस देते हैं। तो net flux associated with close surface कितना हो गया यहां, नेट फ्लक्स एसोसिएटेड या लिंक जो भी लिखना चाहें, associated with close surface S, close surface S will be शून्य, will be शून्य मतलब जीरो, जीरो। तो flux link with S will be zero. बात समझ में आई। और आप जान भी रहे हैं कि Gauss law में ये बताया था हम लोगों ने कि जो इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है वो Q inside upon epsilon naught होता है। तो Q inside की कहानी में क्या रहा, इसके अंदर तो कोई चार्ज है ही नहीं साहब, तो जब चार्ज है ही नहीं इसके अंदर तो Q inside will be zero and flux will be zero. तो देखिए Gauss law की कहानी जो कॉन्सेप्चुअल कहानी से उससे शानदार तरीके से मैच कर जाती है। बड़े मजेदार किस्से हैं, आसानी से हो जाता है। चलिए फटाफट आगे चलते हैं, टाइम को क्योंकि काफी कुछ सीखना है तो टाइम को बिल्कुल किल नहीं करेंगे। नंबर तीन सिचुएशन, जब हम बात करें स्टेप नंबर तीन या केस नंबर थ्री, मैं लिख देता हूं केस नंबर केस नंबर थ्री। अब यहां मल्टीपल चार्ज ले, ले लेते हैं, flux due to multiple multiple charges. Multiple charges का मतलब क्या है कि एक क्लोज सरफेस हम ले रहे हैं, ले लो कोई क्लोज सरफेस, इस क्लोज सरफेस के अंदर भी चार्ज है और बाहर भी चार्ज है। तो चार्ज का मैं थोड़ा सा मान लीजिए Q1, Q2, Q3, ये तीन चार्ज अंदर कर दो और कुछ चार्ज यहां पर बाहर कर दो। ये जहां पे कुछ ना लिखा जाए पॉजिटिव ही होता है, आप इतने समझदार हैं ही। ये चार्जेस, चार पांच चार्जेस आपको दिखा दिए कि साहब ये क्लोज सरफेस, ये कौन सी सरफेस हो जाएगी, this is a close surface, इसको आप कह सकते हैं गॉसियन सरफेस। ये अलग बात है कि सिमेट्रिसिटी अभी नहीं दिख रही है यहाँ पे, लेकिन जो बात हम कहना चाहते हैं कूलम्ब्स लॉ से वो कह पाएंगे। तो फटाफट आइए इसमें भी प्रूफ करके देखते हैं। अब हमको यहां एक चीज ये मालूम थी कि अगर हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड कोई कंसीडर करना चाहें, इलेक्ट्रिक फील्ड या लिख दो electric field on the surface, किसी पॉइंट पर लेना चाह रहे हैं, on the surface at a point. अगर हम किसी पॉइंट पर Electric field सरफेस में मान लीजिए यहां चाहते हैं कि Electric field पता चले, तो इस Electric field की जो कहानी होगी वो Electric field कितने के बराबर होगा बच्चों? आप जान रहे हैं कि बातचीत जब की गई थी तो यहां पर जो Electric field है ये सब लोग यहां पर Electric field बनाएंगे अपना अपना। तो मुझे क्या लिखना चाहिए, E one plus E two plus E three और E4 और E5। भाई सुपर पोजीशन लगा दीजिए और जो भी वैल्यू आएगी वो निकाल ली जाएगी। अब फ्लक्स निकाल लेते हैं, फ्लक्स थ्रू एस। तो flux through close surface, close surface, और जिस सरफेस को एस कहा है उसको एस कह देते हैं। फ्लक्स निकालने का फॉर्मूला हमें पता ही है, इंटीग्रेशन क्लोज सरफेस में E डॉट ds, ये हम लोग देख चुके थे फ्लक्स के कंसिडरेशन में। अब यहां पर आप लगाइए क्लोज इंटरवल, ई की जगह ये कहानी लिख दीजिए, तो ये E one plus E two plus E three E four और ये रहा बेटा E5। सब वेक्टर क्वांटिटीज अभी चल रही हैं, तो एरो लगा दिया डॉट ds, ये कहानी यहां बन गई। अब इसको थोड़ा सा ऊपर करेंगे, अब यहां पर अंदर ले लीजिए तो ये हो जाएगा E one dot D S plus E two dot D S. इसी तरीके से बाकी का भी मैं लिख दूंगा, जिसे मैं अच्छे से मैं, मैं जो मेहनत कर रहा हूं और आप जो मेहनत कर रहे हैं वो बिल्कुल आपको चमकना चाहिए। और ये रहा साहब E five dot D S, very very good. ये पांचों पॉइंट लिख दिए। अब आप जानते हैं कि जो खिलाड़ी बाहर रहते हैं, ये गुलाम कह रहा हूं, चार्ज फोर चार्ज फाइव, इसको थोड़ा नीचे करूं, ये आउटसाइड द क्लोज सरफेस हैं और आउटसाइड द क्लोज सरफेस जो चार्जेस रहते हैं वो फ्लक्स में कितना कंट्रीब्यूशन देते हैं, जीरो। ये बात हम लोग कर चुके हैं, क्योंकि जो जितना अंदर जाएगा उतना ही बाहर जाएगा। तो Q4 और Q5 flux में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर पावेगा। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब मेरे बच्चों ये हो गया कि यहां पर ये फॉर्मूला जो टोटल फ्लक्स की कहानी थी, यहां तो E1 डॉट ds आया और ये दोनों जो वैल्यू है यहां पहले ही लिख दूं इससे दिमाग पकड़ पाए, ये जीरो और ये जीरो हो जाने वाला है, क्योंकि E4, Q4 और Q5 outside the close surface है। तो यहां पर बात को आगे लेके चलते हैं, इसको लिख देते हैं E2 dot ds plus flux की कहानी E three dot D S, और बाकी दोनों हो गए अंडे, है ना। अब यहां पर आप बात करें तो E one dot D S हमने देखा था कि ये क्लोज्ड सरफेस के अंदर E1 है, तो ये फ्लक्स का एसोसिएशन E1 से बनने वाला कितना हो जाएगा, ऊपर आइसोलेटेड चार्ज के लिए पता कर चुके हैं। तो इसको हम लिख देंगे Q1 upon epsilon naught, इसको लिख देंगे Q2 upon epsilon naught, और इसको लिख देंगे Q3 upon epsilon naught. यहां पर one upon epsilon naught common ले लीजिए, तो Q1 plus Q2 plus Q3, और ये टोटल वैल्यू क्या हो गई, Q inside upon epsilon naught. तो देखिए कहां पहुंच गए हम लोग, जो फ्लक्स लिंक था वहीं पहुंच गए Gauss law पर। यही तो Gauss's Law है। तो Gauss law में हमने सिद्ध कर दिया, प्रूफ कर दिया कि अगर मल्टीपल चार्ज भी है अंदर बाहर तो Q inside upon epsilon naught ही फ्लक्स एसोसिएटेड होगा क्लोज सरफेस। ये बात आप देख पाए होंगे, इसको नोट भी करिएगा। अभी मैं मौका भी दे देता हूं नोट करने का। ये जो कैमरा है बीच बीच में रुक जाता है क्योंकि इसकी ये डीएसएलआर है, आधे घंटे की शायद लिमिट है, तो मुझे कट करके फिर दोबारा शुरू करना पड़ेगा। तो ये आप नोट करने का मौका भी मैं आपको फटाफट देता हूं जिससे आप नोट कर सकें। एक मिनट के अंदर कहां से चले थे हम लोग, ऊपर से चले थे, केस इंपॉर्टेंट है। अब अगली जो बात करेंगे वहां हम लोग कूलम्ब्स लॉ को प्रूफ करेंगे with the help of Gauss law. मजा आने वाला है। आइए तो बच्चों इसको आप नोट कर लीजिए, ये रहा, और मैं पॉज करिए वीडियो, नोट कीजिए, पॉज कर लिया होगा, नोट कर लें, फिर इसके आगे लेके जाते हैं, यहां तक आते हैं, ये भी पॉज कर, कर ले और नोट कर लें बेटा। केस टू की बात करते हैं, यहां पर आते हैं, वीडियो को पॉज कर लें और नोट कर लें, फिर मैं आगे लेके जाता हूं बेटा। ये रहा केस थ्री, इसको भी वीडियो को पॉज करें और नोट करें। आगे लेके चलते हैं, then again video को पॉज करें, नोट करें, पूरी बात क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाती है। तो ये समझ में आ गया। अब कूलम्ब्स लॉ की तरफ चलेंगे। एक बात छोटी सी और बता देता हूं यहां पर, आगे भी रिट्रीट करूंगा, मतलब दोबारा बताऊंगा कि Electric field जो बनता है वो सभी चार्ज मिलके बनाते हैं, और जो गॉसियन सरफेस आप लेते हैं वो आप जो इमेजिनरी गॉसियन सरफेस लेंगे वो किसी चार्ज से पास नहीं होना चाहिए, डिस्क्रीट चार्ज से। चार्ज या तो अंदर हो या फिर बाहर हो, समझ रहे होंगे, डिस्क्रीट चार्ज से। अगर कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है तो पास हो सकता है। अभी उसकी भी, भी चर्चा करेंगे, लिखा है मैंने पॉइंट, कोई पॉइंट छोड़ा नहीं है, जिससे दिमाग में आप नोट्स भी बना पाए, दिमाग में घुस भी जाए। <laughs> तो चलिए आगे की जिक्र करते हैं कि हम लोग कूलम्ब्स लॉ से कूलम्ब्स लॉ से Gauss law कैसे प्रूफ कर सकते हैं बेटा, तो इसकी चर्चा करते हैं। अब देखिए यहां पर क्या करने वाले हैं हम लोग, कूलम्ब्स लॉ को प्रूफ करेंगे with the help of Gauss law. उल्टा कर रहे हैं, ध्यान देना, पहले Gauss law प्रूफ किया था with the help of Coulomb's law, अब प्रूफ कर रहे हैं Coulomb's law with the help of Gauss law. ठीक, अब यहां पर एक आइसोलेटेड चार्ज ले लीजिए, चार्ज क्यू, और एक हाइपोथेटिकल सरफेस हम इमेजिन करते हैं जो कि स्फेरिकल इन नेचर है, और यही इसी को क्या बोल लेंगे, स्फेरिकल गॉसियन सरफेस। ये स्फेरिकल गॉसियन सरफेस हो गई बेटा, और यहां पर ये प्लस क्यू क्योंकि सेंटर पर है, इसके सरफेस पे कहीं पर हम Electric field निकालना चाहते हैं। आपको मालूम है रेडियली आउटवर्ड Electric field जाएगा, ई थोड़ा सा स्मॉल एरिया ले लेते हैं यहां पर, और इस एरिया का डीएस भी इसी डायरेक्शन में होने वाला है, तो दोनों के बीच में जो एंगल बनेगा वो शून्य बनेगा। ये एरिया एक पैच ले लिया है, एलिमेंटल एरिया, और ये क्लोज सरफेस तो है ही है, इसका रेडियस ले लीजिए आर, जो आपने मानी है। तो अब बात को शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीजें हमारे हाथ में हैं। तो फ्लक्स एसोसिएटेड इस छोटे से एरिया के लिए, तो फ्लक्स लिंक्ड लिख दीजिए या associated linked with with small area, small area ds। बहुत छोटी सी बात। तो क्या लिखोगे, d phi is equal to E dot ds। अभी तो पहले ही हम लोग देख लेते थे E D S cos theta यानी कॉस जीरो डिग्री, तो इसका मतलब हो गया डी फाई कितना हो गया, ई डी एस। बिल्कुल सिंपल, क्योंकि कॉस जीरो होता है वन। अब यहां पर नेट टोटल फ्लक्स निकालना है, तो टोटल फ्लक्स लिंक निकाला तो इंटीग्रेट कर दिया डी फाई को क्लोज सरफेस के अराउंड। तो ये इसको मिटाना थोड़ा मुश्किल, ओ तो, तो जल्दी से मैं कुछ ऐसा, हाँ ये मैं इसको पकड़ता हूं। अब यहां पर ई डी एस आप कर देंगे टोटल फ्लक्स के लिए। अब देखते हैं ई डी एस में कि ई की वैल्यू क्या होगी, डी एस की क्लोज सरफेस में वैल्यू क्या होगी, क्योंकि हमको इतना अंदाजा है ही कि जो Electric field है ड्यू टू सिमेट्रिसिटी हर जगह वो सेम होने वाला है, रेडियली आउटवर्ड। ठीक, तो ई हो जाएगा कांस्टेंट, तो ई हो गया बाहर और ये क्लोज सरफेस एरिया बना ऐसे। अब फ्लक्स रहा ई, ई और क्लोज सरफेस एरिया इस स्फीयर का कितना हो गया, फोर पाई आर स्क्वायर. तो एक तो इक्वेशन बन गई वन ये। दूसरी आप देखिए कि हम ये जानते हैं, यहीं पे लिख देता हूं कि विद द हेल्प या from Gauss's law, Gauss's law हम ये जानते हैं कि जो फ्लक्स लिंक्ड होगा वो Q inside upon epsilon naught होगा, क्योंकि Gauss law की मदद से हम कूलम्ब्स लॉ प्रूव कर रहे हैं। Q inside कितना है बच्चों, तो केवल Q है, ये प्लस Q लिखा हुआ था, तो प्लस Q upon epsilon naught. ये प्लस क्यू ना इस क्लोज सरफेस में कहीं भी हो सकता है, वो भी मैंने छोटे छोटे सवाल लिए जिससे फंडा क्लियर हो, लेकिन यहाँ पे सेंटर पे है तो क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट हो गया। अब ये इक्वेशन नंबर टू लिख दो। अब इक्वेशन वन और टू से देखो तो फ्लक्स तो सेम ही रहने वाला है, तो फ्लक्स की वैल्यू क्या लिख दी जाएगी, E into four pi R square must be equal to Q upon epsilon naught. ये बात भी समझ में आती है। यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो गया, देखिए one upon four pi epsilon naught Q upon R square, E value यहां से निकाल लो। और यही तो कूलम्ब्स लॉ की कहानी थी, कूलम्ब्स लॉ की कहानी थी। अब आप सोचो कि कूलम्ब्स लॉ में तो फोर्स होता था, ठीक है साहब, फोर्स होने का मतलब क्या था कि किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर कोई चार्ज Q1 रखो तो कूलम्ब लॉ क्या बताता था कि इसकी वैल्यू Q1 into E आनी चाहिए, या आप कह दो Q1 into, अगर इससे जो चार्ज, इससे जो इलेक्ट्रिक फील्ड बन रहा है उसकी वैल्यू मैं ले लूं वन अपॉन फोर पाई, कोई चार्ज रखा है बाहर Q2, तो ये वैल्यू हो जाती थी one upon four pi epsilon naught Q2 upon R square. यहां पे यही वैल्यू आ गई कि इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू आप रख दीजिए तो F is equal to Q one into E आ जाएगा, जो कूलम्ब्स लॉ को ही प्रूफ कर रहा है। ये देखिए Q1 Q2 upon R square इससे आ जाएगा। अगर यहाँ Q1 हम Q2 यहां रख देंगे तो बात समझ में आ रही है ना, कंफ्यूज मत होना कि कूलम्ब्स लॉ का फॉर्मूला क्या था, Q1 into E, ये सोचने का तरीका बना लिया था हम लोगों ने। तो Q1 into E this one, और यहां से भी इलेक्ट्रिक फील्ड आप निकालोगे, यहां रखोगे तो ये यही चीज तो आ जाएगी। देखो अगर यहां से इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल के यहां वैल्यू पुट कर दो इसकी, यहां Q2 रखते हुए, तो ये वैल्यू सेम आ जाएगी। तो इस तरीके से आपने देखा क्या कि कूलम्ब्स लॉ की मदद से, Gauss law की मदद से कूलम्ब्स लॉ प्रूफ कर दे। तो एग्जामिनेशन में कभी आवे तो फटाफट कर देना, ये प्रूफ भी थोड़ा सा काम का है, इसको नोट कर लीजिए। अगली चर्चा फटाफट हम लोग करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होगी, बहुत ही बढ़िया, और छोटे छोटे फंडे आपके क्लियर हो जाने वाले हैं। तो ये प्रूफ वीडियो पॉज करके नोट कर ले। अब जो अगली स्लाइड आ रही है ये बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत प्यार से मैं इसको समझाता हूं आपको। क्या प्यार से समझाने वाली बात है कि सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, यानी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं Gauss law के लिए। मैंने सात आठ पॉइंट लिखे हैं जगह जगह से एकत्रित करके, जो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं, नोट्स बन जाएं इसलिए लिखे भी हैं कि कोई भी दिक्कत आपको नहीं हो। The great significance of Gauss law is that it is true for true in in general, मतलब क्लोज सरफेस कैसी भी हो, इन जनरल ये हर जगह सही पकड़ बनाता है। और and not only for the simple cases, केवल सिंपल केसेस के लिए नहीं है, कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में भी Gauss law काम करता है। आगे बात समझते हैं important points regarding this law. पहला क्या है कि Gauss's law is true for any close surface, no matter what is the shape और साइज। यानी आप अगर कोई चार्ज रखे हुए हैं क्यू, तो शेप ऐसा है या शेप इसका स्फेरिकल है या किसी और तरह का शेप है, कोई मैटर नहीं करता। क्लोज सरफेस की बात कर रहे हैं, किसी भी शेप किसी भी साइज में Gauss law वैलिड है। समझ में आई होगी बात। दूसरी बात करते हैं, the term Q on the right side, by Gauss law लिख देता हूं, ये इसकी राइट साइड की कहानी होती है। E dot D S is equal to जो बात की थी Q inside upon epsilon naught. तो कह रहा है कि राइट साइड में ये जो Q है, है ना, of the Gauss law equation, ये Gauss law की इक्वेशन है, include the sum of all the charges enclosed by the surface. ये आपको मैंने बताया भी था, थोड़ा सा ऊपर करके और अच्छे से समझा दूं डायग्राम से कि कोई भी क्लोज सरफेस आप लेंगे, plus Q one minus Q two अगर है तो Q inside का मतलब होता है plus Q one minus Q two, और भी कोई चीज है Q3, तो इस Q3 को भी यहां पे साथ में ले लेना होगा। ये बोल रहा है includes all sum of all the charges enclosed, कोई बाहर है तो ये नहीं लेंगे Q4 इसमें। किसके लिए बातचीत कर रहे हैं? Q inside में। तो Q inside में इनक्लोज्ड वाली लेनी है, बाहर वाली नहीं लेनी है। ये वो मत समझ लेना कि इनक्लोज किया हुआ है, ठीक। ये बात आप समझ पाए होंगे। यही लिख रहा है the charges may be located anywhere inside the surface. अब इस सरफेस में जैसे मैं अभी बात कर रहा था कि अगर कोई स्फीयर है, यहां पर Q1 centre पर है या सेंटर से शिफ्ट करके आपने इसको यहां कहीं पहुंचा दिया है या कहीं और पहुंचा दिया है, तो ये लोकेशन चार्जेस की कहीं भी हो उसको Q inside में हम जोड़ देते हैं, चाहे वो इन तीन जगह हो चाहे वो कहीं और सिचुएशन हो, इनक्लोज्ड होनी चाहिए बस। तो लोकेशन क्लोज सरफेस में कहा ये मैटर नहीं करता और इनसाइड द क्लोज सरफेस हमको लेना है। बात चलते हैं अगली सीखते हैं। अगली बात में देखिए क्या बोला है, नंबर तीन important point, in this situation when the surface is chosen that there are some charges inside outside. अब ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि जब भी हम गॉसियन सरफेस लेंगे, नहीं, the Q on the right side of the, एक बार इसको देखते हैं। In the situation when the surface is so chosen that there are some charges inside and some outside, the electric field whose flux appears on the left side, ये लिखा हुआ है इन्होंने, वो जो प्रॉपर्टी वो नेक्स्ट आएगी शायद इसके बाद। तो मैं फ्लक्स की बात कर रहा हूं, ये फ्लक्स में देखिए E डॉट ds की बात की गई है, Q inside upon epsilon naught. ये जो इलेक्ट्रिक चार्ज है लेफ्ट हैंड साइड में इक्वेशन की जो बात आ रही है E, ये क्या है? It is due to all the charges. मैंने आपको समझा दिया है, फिर से ये बात कह रहे हैं कि अगर कोई क्लोज चार्जेस है, यहां पर Q1 है, यहां Q2 है, बाहर Q3 है, बाहर Q4 है, तो अगर क्लोज सरफेस में हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे तो इन सभी का कंट्रीब्यूशन, इन सभी का कंट्रीब्यूशन इसमें शामिल होगा। प्रूफ भी किया था जब उन्होंने Gauss law का, तो वहां पर भी इलेक्ट्रिक फील्ड सबके द्वारा बनाया गया, लिया गया था। तो ये ध्यान रखिएगा, ये है ऑल द चार्जेस से, ऑल द चार्जेस, चाहे वो इनसाइड हो या वो आउटसाइड हो, ठीक, कहीं पर भी हो, सारे का कंट्रीब्यूशन आएगा। जबकि क्यू में कंट्रीब्यूशन केवल इनसाइड वाले चार्जेस का आता है, ओनली इनसाइड लिख देता हूं चार्जेस। ठीक, बात पकड़ में आई होगी। ये however represent only the total charges of S enclosed. ये बात बहुत ही बढ़िया है और मैं कई बार इसको बता रहा हूं तो आप तक मुझे उम्मीद है हंड्रेड परसेंट पहुंच रही होगी। अब अगली इंपॉर्टेंट बात, अब ये वो जो बात मैं बताने वाला तो वो यहां लिखी हुई है, the surface that we choose for the application of Gauss's law is called the Gaussian surface. जो भी हम लोग जैसे चार्ज में स्फेरिकल सरफेस चूज कर रहे थे तो इसको हम लोग क्या कह रहे थे, ये गॉसियन सरफेस होती है। अब ये गॉसियन सरफेस सिमेट्रिसिटी के लिए आपकी क्लेवर चॉइस होगी कि कैसी चूज कर रहे हैं। ये स्फेरिकल लिए तो स्फेरिकल गॉसियन सरफेस लिख सकते हैं, कई सिलेंड्रिकल भी ले सकते हैं, देखेंगे एप्लीकेशन में तो वहां सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस होंगे। It is up to you कि कैसे लेनी है। बस ध्यान ये रखना है, मैं आपको दिखा दूं, इसके अंदर लिखा भी है, और पॉइंट ये है कि बाय द वे सपोज करिए Q1, Q2, Q3 कैसे भी ले लें आप, ऐसे ले रहे हैं तो कोई गॉसियन सरफेस ऐसी नहीं लेनी है कि आप इससे पार करा दें कि देखिए दो तो इंक्लोज किया, इससे पास करा दी, तो ये डिस्क्रीट जो चार्जेस होते हैं इससे गॉसियन सरफेस नहीं जानी चाहिए। क्या है गॉसियन सरफेस? गॉसियन सरफेस मतलब वही जो क्लोज सरफेस लेते हैं Gauss law लगाने के लिए। बात पकड़ में आ रही है कि नहीं? तो डिस्क्रीट चार्ज से नहीं जानी चाहिए, चार्ज या तो अंदर हो या बाहर हो। मतलब इस केस में कलर बदलते हुए या तो आप ऐसे ले लें क्लोज सरफेस जिसमें बाहर कर दिया, या आप उठा के सबको अंदर कर लें, ऐसा कर सकते हैं। ये परमिसिबल नहीं है, काली वाली ये परमिसिबल नहीं है, बाकी ये भी और ये भी बोथ आर करेक्ट. बात समझ में आती होगी मेरे ख्याल से। अब ये डिस्क्रीट चार्ज के लिए है, कहीं पर कॉन्टिन्यूअस चार्ज अगर मिल जाए, जैसे अभी हम लोग एप्लीकेशन में निकालेंगे कि मान लीजिए एक, एक वायर है इनफाइनाइट लंबा, ठीक, तो यहां पर एक इनफाइनाइट लंबा वायर है, तो यहां पर क्लोज सरफेस मान लीजिए सिलेंड्रिकल हम ले, तो वो यहां पे चार्ज तो है, डब्बा है ना सिलेंडर, ये बंद है चारों तरफ से, तो ये देखिए यहां से पास हो रहा है। तो in continuous distribution, in continuous distribution of charges ये हमारी गॉसियन सरफेस पास हो सकती है। गॉसियन सरफेस can pass. बात समझ में आ रही होगी। तो जो कॉन्टिन्यूअस है, कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे लिख देते हैं जैसे आप पूरी तौर पे समझें। तो कहीं पर कॉन्टिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन अगर है तो वहां पर आपकी जो गॉसियन सरफेस है वो सरफेस से पास हो सकती है। यहां पर चार्ज था, देखिए यहां पर चार्ज था फिर भी पास करिए, ढक्कन है, बंद है ये, तो बंद अगर है तो ढक्कन कहीं लगाओगे तो चार्ज तो क्रॉस करेगा ही। ऐसे कर सकते हैं, डिस्क्रीट में नहीं करेंगे। पकड़ ली होगी बात, बहुत ही माइन्यूट पॉइंट। ये सब पकड़ेंगे कंपटीशन वगैरह में, बोर्ड में एकदम टॉपर हो जाएंगे। कुछ मतलब मैं क्या बोलूं, जो बोलूं कम है। देखिए यही सब इसके एकदम माइन्यूट पॉइंट्स हम लोग सीख ले रहे हैं। नंबर पांच पॉइंट देखिए, Gauss's law is often useful towards a much easier calculation of the electrostatic field when the system has some symmetry. Presentation मैंने आपके लिए स्पेशली बनाया है, जैसे बहुत ही शानदार तरीके से बात कह पाऊं तो मैंने आपको बताया था कि this is facilitated by the choice of a suitable Gaussian surface. अब Gauss Law और कूलॉम्ब्स लॉ एक ही चीज थी, लेकिन जब सिमेट्री ले लेते हैं, जब गॉसियन सरफेस आप क्लेवरली चतुराई से चूज करते हैं सिमेट्रिक रखते हुए, तो बहुत ही एफर्टलेसली ये आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड वगैरह निकाल के दे देता है। यही बात ली है। अब गॉसियन सरफेस आपको चूज कौन सी करनी है, it is up to you कि आप कितनी चतुराई दिखा पाते हैं इसको चूज करने में, जिससे आपके सामने जो प्रॉब्लम है वो मिनटों में सॉल्व हो जाए। बस इतनी सी बात ही कह रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है। अब देखिए अगली बात, point number six, for a medium of absolute permittivity epsilon और dielectric constant K, the Gauss's law can be expressed. अब आप Gauss Law में ये इक्वेशन लिखा करते थे, अगर मान लीजिए ये कोई एक आपने क्लोज सरफेस ली है और इसमें डाइलेक्ट्रिक भर दिया है और वो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है, के, तो यहां पर एक्सप्रेशन पहले लिखते थे क्यू इनसाइड अपॉन वैक्यूम वाली परमिटिविटी, कुछ नहीं, इनसाइड अपॉन क्या करो इस मीडियम की परमिटिविटी, और मीडियम की परमिटिविटी आप जानते ही हैं क्या लिखते हैं, के इंटू एप्सिलॉन not. तो यहां पर या तो ये मीडियम लिख दो या लिख दो Q inside upon K epsilon naught, बस यही लिखा हुआ है। इतने समझदार आप हैं ही, लेकिन आपके सामने ही बात आ जाए और दिमाग में घुस जाए इसलिए सामने लेके आ गए। वेरी सिंपल, बहुत आसान। देखिए समझ गए होंगे मेरी बात, आप कुछ ज्यादा बताना नहीं। आगे बात करते हैं नंबर सात पॉइंट, बड़ी इंपॉर्टेंट, भाई मजेदार कहानी है लेकिन है अभूतपूर्व इंपॉर्टेंट। देखिए कहीं पर अगर आपका फ्लक्स जीरो हो जाए, ये क्वेश्चन Gauss Law वाली लिखी है, उम्मीद कर रहा हूं दिखाई पड़ रही होगी। अगर ये फ्लक्स हो गया जीरो, देख पा रहे हो कौन सा कलर लगा दूं जो दिख जाए, ये तो ये फ्लक्स अगर कहीं हो जाए शून्य, जो कि इस कंडीशन में हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब क्या है कि Q इनसाइड यानी क्लोज सरफेस के अंदर जो Q इनसाइड है, चार्ज, नेट चार्ज, वो शून्य है, दैट इज पक्का। लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, ये पक्का नहीं है, ध्यान रखना। ये हो भी सकता है zero, may not be zero और may be zero, may be zero, may not be zero. तो यहां पर लिखें, यहां नीचे लिखा भी है शायद, मे बी और मे नॉट बी शून्य, जीरो। बात समझ में आई है ना? तो इसका ये इन्फ्रेंस नहीं निकालिएगा कि अगर फ्लक्स शून्य हो गया तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी शून्य हो गया। That is not good, that is not correct. मेरे ख्याल से क्लैरिटी हो गई। तो जब भी फ्लक्स शून्य मिले आप ये समझें Q inside will be zero या Q inside will be zero then flux will be zero. लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पक्की तौर पे आप सीधे इससे नहीं कह सकते हैं, बाकी जो सिचुएशन होगी उसको समझ बूझ के कह देंगे। ठीक है साहब, समझ गए आप। यही बात लिखी, no flux passes through any close surface, surface E may not be zero but the flux of the E must be zero, the net charge enclosed will be zero. जो समझाइए बात आप समझ गए हैं। अब आखिरी पॉइंट नंबर आठ, finally Gauss's law is based on the inverse square law. ध्यान रखिएगा कि Gauss law inverse square law को फॉलो करता है। इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या था? जैसे कूलॉम्ब्स लॉ में फोर्स लिखा करते थे one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, या इलेक्ट्रिक फील्ड लिखते थे one upon four pi epsilon naught Q upon R square. तो देखिए force one upon R square या electric field one upon R square के प्रोपोर्शनल है, इसी को बोलते थे inverse square law, inverse square law. तो Gauss law भी इसी चीज को फॉलो करता है। अगर आप Gauss law से हटते हैं तो आप इनवर्स स्क्वायर लॉ से भी हटते हैं, या इनवर्स स्क्वायर लॉ से भी हटते हैं तो Gauss law से भी हटते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात ना? तो Gauss theorem, Gauss law inverse square law को फॉलो करता है। तो dependence on distance contained in the Coulomb's law में जो बातें थी, एनी वायोलेशन जो मैंने बताया हटने वाली बात सरल भाषा में, any violation of the Gauss law will indicate departure from the inverse square law. तो ये आठ पॉइंट थे छोटे छोटे जो बहुत ही प्यारे ढंग से मुझे लगता है मैंने सरल भाषा में आपको बताए हैं। अब सवाल शुरू हो जाता है कुछ क्वेश्चंस करने का, छोटे छोटे और बड़े बड़े। आइए देखते हैं, आइए बेटा। तो आइए बच्चों करते हैं क्वेश्चंस, मजा आने वाला है। तो रही बात पहले क्वेश्चन की जो फंडामेंटल्स भी क्लियर करेंगे। ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं आपके सामने, अलग अलग क्लोज, ये सारी क्या है, क्लोज सरफेसेस हैं। ये टू डी पिक्चर नहीं है, ये सारी हमारी थ्री डी पिक्चर हैं, ये सारी क्लोज सरफेसेस हैं।
जैसे कि सर्किल ना होके फुटबॉल की बात की जाती है, सर्किल नहीं है जबकि ये फुटबॉल है, ठीक है। इसमें पूछा है इन विच अरेंजमेंट, क्वेश्चन है, arrangement flux linked with the close surface will be the highest. इन चारों में इन क्लोज सरफेस से फ्लक्स लिंक्स किसमें हाईएस्ट होगा? वीडियो को पॉज कर लें, सोचें और फिर आंसर करें। मैं आंसर तुरंत कर रहा हूं क्योंकि ये रुकने का कोई औचित्य नहीं है। आप वीडियो पॉज करके सोचें। इसमें आप देखेंगे कि सभी में फ्लक्स सेम होगा। Total flux linked with linked with all the surfaces, with all the surfaces will be same, will be same. क्यों? क्योंकि हम ये जानते हैं Gauss Law से, Gauss Law से कि जो फ्लक्स लिंक्ड होता है वो Q inside upon epsilon naught होता है। शेप मैटर नहीं करता क्लोज सरफेस का कैसा है, और चार्ज की लोकेशन क्लोज सरफेस में कहां है वो भी मैटर नहीं करती। तो Q inside इसमें भी होगा तो इसका फ्लक्स कितना हो गया बच्चों, Q inside Q upon epsilon naught. इसका कितना हो गया Q upon epsilon naught. इसका कितना हो गया Q upon epsilon naught. ये इन, इन भाईजान का क्या हो गया Q upon epsilon naught. तो देखिए चारों में फ्लक्स सेम आ गया क्योंकि शेप मैटर नहीं करता, चार्ज और साइज भी मैटर नहीं करता, और चार्ज का लोकेशन यहां है कि यहां या कहीं और है वो भी मैटर नहीं करता। तो फंडा जो हम लोगों ने सीखा था उसको एक बार और रिटरेट करता है और दबाव देता है कि आप पकड़ पाए इसको। चलिए अगले अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये देखिए एक और क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आया हूं, इसमें भी मजा आएगा आपको। क्या लिखा है, five charges, five charges Q1, Q2, Q3, Q5, picture में आपको दिख रहा है Q1, Q2, Q3, Q4, Q5 positions पर है। Figure S is a Gaussian surface, हमारी ये फिगर S हमारी गॉसियन सरफेस है, ये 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 S है, this is the Gaussian surface. The Gauss law is given by Gauss law का इक्वेशन आपको मालूम ही है, एक बार फिर से मैं लिख देता हूं। देखिए यहां पर जो S लिखा होता है ना, ये S को आप ऐसे भी क्लोज सरफेस में लिख सकते हैं और चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कोई इसमें गड़बड़ी नहीं है। आपको सिंबॉलिक नोटिफिकेशन बता रहा हूं, घबरा ना जाइएगा बस। तो इसी को मैं लिखता हूं E dot D S, dot product है तो यहां पर एरो भी लगेगा, और ये Q inside या Q upon epsilon naught की बात करते हैं या Q inside. अब ये क्या कह रहा है, which charge are contributing in electric field as shown in left side of the Gauss law equation. यानी ये जो है Electric field, ये इस सरफेस पे अगर हम Electric field निकालने जाएं तो कौन से चार्जेस इसमें कंट्रीब्यूट करेंगे इस Electric field को बनाने में। वीडियो को पॉज करिए और आंसर देने की कोशिश कीजिए, मैं आंसर तो दे ही रहा हूं, पॉज कीजिए वीडियो, ट्राई कीजिए। मैंने आपको बताया था कि किसी भी गॉसियन सरफेस पे जो Electric field बनता है उसमें सारे चार्जेस का कंट्रीब्यूशन होता है। तो पहले वाले में आंसर आ जाएगा Q1 से लेके सब ऑल लिख देता हूं, कौन सब लिखे, ऑल, मतलब Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, all, सभी सभी चार्जेस इसमें कंट्रीब्यूट करेंगे, अंदर बाहर वाले सब, Q1, Q2, Q3, Q4। मन नहीं मान रहा है, मैं लिख ही दूं, कहीं से कोई कंफ्यूजन मैं किसी भी केस में नहीं चाहता। बहुत मेहनत से आपके लिए ये प्रेजेंटेशन बनाया है, ये तभी सफल होगा जब आपके दिमाग में चिपक जाए, एकदम जीरोक्स हो जाए, ठीक है। <laughs> अगला point, which charges are contributing in Q as shown in the right. ये जो Q दिया है राइट साइड में इक्वेशन के, इसमें कौन से चार्जेस कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? तो आपको मालूम है कि इसमें जो कंट्रीब्यूशन Q करता है वो इनक्लोज चार्जेस जो इसके अंदर है वही कंट्रीब्यूट करते हैं। तो यहां पर कंट्रीब्यूशन किसका आएगा, Q2 और Q3 का, जो इनक्लोज्ड हैं इस सरफेस से। बात खत्म हो जाती है, आप पकड़ लिए होंगे मेरे ख्याल से। अगले क्वेश्चन में चलते हैं फटाफट, और ये देखिए आपके लिए एक प्यारा सा क्वेश्चन फिर से सामने आ गया है। यहां पर तीन बातें लिखी हुई हैं, देखिए सब मजेदार। ये इक्वेशन लिखी है over a surface, then what can you comment on flux linked with close surface, charge enclosed by the close surface, electric field on the close surface. अब वीडियो को पॉज कीजिए और बताने की कोशिश कीजिए, मैं इसका उत्तर देता हूं। इसका उत्तर क्या है कि ये चीज क्या हो गई, अब Gauss law के हिसाब से हमने सीखा था E dot D S value बराबर होती है Q inside upon epsilon naught, बराबर हो गया इस केस के हिसाब से शून्य। तो यहां से हम ये जान रहे थे कि देखिए फ्लक्स हो गया जीरो। तो पहली चर्चा तो हो गई फ्लक्स कितना होगा linked with the close surface. अगर ये क्लोज सरफेस है तो इससे फ्लक्स लिंक्स कितना हो जाएगा, शून्य। ठीक, दूसरी चर्चा में देखिए Q inside will be zero. मैंने बताया था कि अगर कहीं पर ये क्वेश्चन जीरो हो तो Q इनसाइड भी आप बिल्कुल कह पाएंगे कि शून्य है। तो Q इनसाइड पूछा था नंबर टू वाला। नंबर थ्री में आप ये नहीं कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड शून्य होगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड मे और may not be, may और may not be, may not be zero. तो ये बात आप समझ गए फटाफट। ये सारे वही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं जो आपको सुंदर तरीके से आपकी मदद करते हैं। अगली बात देखते हैं फटाफट कि क्या है इस क्वेश्चन में। देखिए रिफर टू द अरेंजमेंट, ये अरेंजमेंट है given in the figure and Gaussian of the radius r। जो गॉसियन सरफेस ली है यहां पर इसके सेंटर पर एक चार्ज है विच इज क्यू, और इससे r बाई टू डिस्टेंस पर चार्ज कौन सा है, माइनस टू क्यू, और बाहर यहां से आर फाइव क्यू रखा हुआ है। गॉसियन सरफेस डॉटेड लाइन से दिखाई गई है। अब आपसे पूछ के रहे हैं कि total flux through the surface of the sphere, इस सरफेस से टोटल फ्लक्स कितना लिंक्ड है, तो हम Gauss theorem के बेसिस पे जानते हैं flux linked with the close surface कितना होता है, Q inside upon epsilon naught. Q inside कितना है, एक तो Q ये है, ये देखो ये तो Q, और दूसरा ये माइनस टू क्यू ये है, तो नेट ले लिया अपॉन एप्सिलॉन नॉट, वैल्यू हो गई minus Q upon epsilon naught. तो पहले वाले का आंसर आ गया minus Q upon epsilon naught flux linked with, पहले वाले का। बात समझ में आ रही होगी बिल्कुल फर्स्ट क्लास तरीके से। Flux through the surface of the sphere due to five coulomb charge. आपको मालूम है कि क्लोज सरफेस के बाहर अगर कोई चार्ज रहता है तो फ्लक्स में उसका कंट्रीब्यूशन जीरो होता है। तो इसका फ्लक्स कंट्रीब्यूशन क्या रहा, Zero, no contribution, no contribution in flux, in flux linked with close surface, linked with closed surface. मेरे ख्याल से आप बात समझ गए होंगे कि कोई भी फ्लक्स का लिंकेज नहीं होने वाला। चलिए आगे की कहानी देखते हैं हम लोग। ये एक सवाल आ जाता है और इस सवाल को इसलिए कराया क्योंकि आगे जो सवाल मैंने लाइन अप किए हैं वो इसमें मदद करेंगे सवाल को करने में। तो चलिए इसको थोड़ा सा समझते हैं हम लोग। लिखा है a point charge Q is at a distance of d by two directly above the centre of the square of side d। ये स्क्वायर है, इससे सेंटर से d by two ऊपर कोई Q charge है, फिगर में दिखा हुआ है। Use Gauss law to obtain the expression for the electric flux through the square. इस स्क्वायर से कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स जा रहा है ये हमको निकालना है, अभी निकाल देंगे। फिर लिखा है the point charge is now moved to a distance d from the centre of the square. Distance d चला जाए कहीं से स्क्वायर से square, and the side of the square is doubled, और स्क्वायर की साइड को हम डबल कर दें नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो explain how the electric flux will be affected. चलिए इसकी बात करेंगे हम लोग। पहले की चर्चा करते हैं कि इससे जाने वाला फ्लक्स कितना है। तो मैंने एक फिगर इसमें बना रखी है, आप क्या करें समझें, Gauss law लगाने के लिए, Gauss's Law लगाने के लिए हमें जरूरत पड़ती है क्लोज सरफेस की, जिसे हम गॉसियन सरफेस भी कहते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको डी बाई टू मानते हुए एक क्यूब इमेजिन कर लेते हैं जिसके सेंटर पर ये चार्ज है। क्यूब का फोटोग्राफ बहुत सुंदर बना हुआ है जो आप समझ पा रहे हैं। इसके सेंटर से डी बाई टू ऊपर, ऊपर से भी डी बाई टू, बाजू बाजू सबसे डी बाई टू, सिमेट्रिसिटी हो गई। तो ये क्यूब के सेंटर पर ये, ये क्या है, सेंटर ऑफ द क्यूब, यहां पर ये चार्ज आपका प्लस क्यू चार्ज यहां आपने बैठा दिया है। ठीक है साहब। अब ये क्लोज सरफेस है बच्चों, भाई ये क्यूब है, ये कहां गया रूबिक्स क्यूब, थोड़ा मजा करने के लिए दिखा रहे हैं, बाकी तो आप समझ ही गए होंगे। ये क्यूब है, इसके सेंटर पर ये पड़ा हुआ है। अब यहां पर क्लोज सरफेस से कितना फ्लक्स जावेगा, तो ये फ्लक्स एसोसिएटेड होगा Q inside upon epsilon naught. Gauss theorem या Gauss's Law ये बताता है Q कितना है, Q है और एप्सिलॉन नॉट। तो टोटल जो फ्लक्स लिंक्ड है इस क्लोज सरफेस से वो है Q अपॉन एप्सिलॉन नॉट। मेरे ख्याल से बात को आप पकड़ पा रहे होंगे। अब सिमेट्रिसिटी से आप देखें तो इस क्यूब के कितने फेसेस हैं, छह, चार इसकी दीवारें होगी तो आप समझते ही हैं जिस कमरे में बैठे हैं वो भी समझ लीजिए क्यूब है, एक दो तीन चार पांच छह, छह इसके फेसेस हैं और सेंटर पर वो है, तो हर फेस से इक्वल फ्लक्स जाएगा। तो टोटल फ्लक्स था क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो वन फेस से कितना फ्लक्स एसोसिएटेड होगा, वन फ्लक्स से एसोसिएटेड फ्लक्स कितना होने वाला है, मैं इसको फाइव वन कह देता हूं, उसका छठा भाग, क्योंकि छह फेसेस थे। ये आपका आंसर हो गया बस पहले वाले का। अब दूसरे में क्या इन्होंने बोला है कि इस वाली इसको हम डी बाई टू कर दें, ये डी की जगह टू डी कर दिया, तो ये बहुत बड़ा क्यूब बना दो भाई ऐसे, उसमें क्या जा रहा है, ये ऐसे बड़ा सा क्यूब बना दिया। अब उसमें आप इस चार्ज को जो इधर था इसको कहीं भी आप क्या कर रहे हो, डी खिसका रहे हो। अब डी बाई टू था, अब टोटल डी कर दिया ले देके। उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में भी फ्लक्स में कोई इफेक्ट नहीं आएगा। जो फ्लक्स अभी भी, क्योंकि इसका टू डी कर दिया ये टू डी, अब ये डी है, ऊपर वाला डी है, और जो फ्लक्स इसी के बाहर समझ लो बना हुआ है, तो इस सिचुएशन में भी कितना फ्लक्स होगा, फ्लक्स लिंक्स टोटल यही क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होगा, और एक फ्लक्स एक सरफेस से, वन सरफेस लिखना चाहिए जिससे लिंक्ड है फ्लक्स, वो Q upon six epsilon naught होगा। तो there will be no change in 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 flux. मेरे ख्याल से ये बात आप पकड़ पाए होंगे। तो ध्यान आपको ये थोड़ा सा मैं बता दूं, एक चीज और मेरे मन में आ गई है क्योंकि सीख रहे हैं। देखिए क्या होता है कि ये अगर हमारे पास एक क्यूब है, समझना मेरी बात, इस क्यूब में अगर हम लोग इसके सेंटर पर क्यू रखे हैं तो एसोसिएटेड टोटल फ्लक्स तो हो जाएगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट पूरा लिंक्ड लिंक्ड, और सब फेसेस से जाएगा, एफ लिख देता हूं, सभी फेसेस से Q upon six epsilon naught. लेकिन अगर इस चार्ज को हम यहां से खिसका के यहां ले आए, सपोज करिए शिफ्ट कर दिया हमने, तो अब फ्लक्स लिंक कितना है, फ्लक्स लिंक्ड अभी भी है Q upon six, Q upon epsilon naught total flux linked, लेकिन हर सरफेस से इक्वल नहीं जा रहा है अब, तो हर फेस से अब इक्वल नहीं जाएगा। आप देख रहे हैं यहां पहुंचा दिया आपने, तो किसी फेस से ज्यादा जाएगा, किसी फेस से कम जाएगा, जबकि total flux link will be the same. Are you getting my point कि इसके अंदर चार्ज आप कहीं भी रख दो, टोटल फ्लक्स में कुछ नहीं होने वाला।
ठीक, लेकिन जो फेसेस हैं उनसे जाने वाला फ्लक्स तब्दील हो जाएगा। जैसे कमरा है, कमरे में समझाने के लिए आपको सरल भाषा का इस्तेमाल करूं, समझ करिए किसी रूम में है जो 10 बाई 10 का है। 10 बाई 10 होने का मतलब है 10 फीट की लंबाई, 10 फीट की चौड़ाई, और नॉर्मली जो छत होती है वो भी 10 फीट की बनती है। तो अगर 10 10 10 सब तीनों हो जाते हैं तो क्यूबिक कमरा हो गया। सपोज करिए जिस रूम में आप बैठे हैं वो क्यूब है, तो उस क्यूब में मेरे समझ लीजिए मेरे मुट्ठी है, मेरी एक चार्ज है, तो ये चार्ज यहां है तो भी टोटल फ्लक्स लिंक कितना है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट इस कमरे से लिंक्ड। लेकिन अगर मैं दीवार के पास ले आऊं बोल्ट के तो टोटल तो हो गया क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, लेकिन इस दीवार से जाने वाला फ्लक्स बढ़ गया। समझ पा रहे हैं? और कभी घट बढ़ गया, फेसेस का घट बढ़ गया, लेकिन टोटल सेम रहा। ये बताने का मतलब है, मेरे ख्याल से पकड़ पाए होंगे। और भी सवाल करने, इसलिए थोड़ा आगे बढ़ेंगे वरना दो घंटे का लेक्चर बन जाएगा। तो ये बात आप समझ के आए होंगे अच्छी तरीके से। अब अगली बात करते हैं, इसमें भी कुछ बहुत ही प्यारी चीज आपको बताऊंगा इस इस सवाल को भी करते वक्त कि किसमें क्या कहानी होनी चाहिए। यहां पे देखिए लिखा है what will be the total flux. अब ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, NEET वीट में क्वेश्चन बनते रहते हैं, JEE मेंस में आ सकते हैं, बोर्ड में आ सकते हैं, और कितने प्यारे तरीके से आप कर लोगे। लिखा what will be the total flux through the faces of the cube. ये क्यूब ही है, of the faces of the cube is given in the figure with the side of length a. इसकी जो लेंथ वेंथ है वो ए दे रखी है। Charge, if a charge Q is placed, पहले सिचुएशन में एक चार्ज को यहां प्लेस किया है, ये चार्ज सिचुएशन है कॉर्नर, फिर बी लिखा है मिड पॉइंट, इन दोनों के मिड पॉइंट पे बी पे रखा है सेकंड सिचुएशन। तीसरी situation C centre of the cube, ये C centre of the face के सेंटर ऑफ द क्यूब में। D mid point of BC, BC के मिड पॉइंट पर। चार सिचुएशंस हैं। अब इन चारों सिचुएशंस में मैंने कुछ डायग्राम बनाए हैं जो आपको सीखने में मदद करेंगे, लेते हैं उनकी हेल्प और सीखते हैं। तो चलिए मैं पहली सिचुएशन लेता हूं ए वाली, कि इस क्यूब से कितना फ्लक्स लिंक होगा। ये देखिए डायग्राम है, ये पोजीशन थी हमारे पास ए की, ये कंडीशन थी, ये समझ गए हैं, ये पोजीशन गिवन है ये। अब देखिए Gauss law लगाने के लिए हमको तो क्लोज सरफेस चाहिए होती है, इस समय तो Gauss law लगा नहीं सकते, खुला है, किनारे पे है भाई, ये है, बता सकते हैं हाथ से भी। और ये बॉल कुछ ज्यादा बड़ी हो गई इससे, लेकिन इस तरीके से है। अब ये इस तरीके से, तो ये तो खुला है ना, इसको तो ढकना पड़ेगा चारों तरफ से। तो मैं इसको ढकने के लिए ये देखिए चार्ज वाला दिखाया है, चार सेम क्यूब इसी प्रकार के सेम सिमेट्री के लिए चार क्यूब ऐसे प्लेस कर देता हूं, एक इसके देखिए आगे और दो ऐसे ही नीचे। अब ये चार क्यूब लगाने के बाद भी ये ढका नहीं है, एक, एक तरफ से ढक गया है, एक साइड से ढक गया है, तीन साइड से ढक गया कह लीजिए, ये बाकी इस तरफ से खुला हुआ है। तो चार और क्यूब लेते हैं और इधर से भी, ये मैंने मिलाया नहीं है जिससे आपको दिखे, ऐसे ही सेम सारे क्यूब एक जैसे हैं। इस क्यूब को यहां से भी चार लगा देते हैं, अगर हम चारों क्यूब को बंद कर दें तो ये सेंटर पे आ जाएगा, सेंटर पे आ जाएगा, क्लोज फिगर हमको अचीव हो जाएगी, क्योंकि क्लोज फिगर के क्लोज सरफेस के बिना Gauss law तो लगा ना पाएंगे। लग गई। अब टोटल फ्लक्स लिंक कितना है यहां पर, वो है साहब Q अपॉन पूरी कहानी, Q upon epsilon naught, total flux linked. लेकिन जो क्यूब था इस क्यूब से कितना जाएगा, ये क्यूब तो ये है, बाकी तो हमने हाइपोथेटिकली जोड़े हैं, तो सिमेट्रिसिटी है हर जगह। यहां पर कितने क्यूब हमारे पिक्चर में है देखिए, आठ, चार ये, चार ये। सिमेट्रिसिटी होने की वजह से flux linked with this cube, मैं सी लिख देता हूं या क्यूब लिख देता हूं, क्यू इसको डिवाइड कर दो एट से, क्योंकि सिमेट्रिसिटी है, और ये आंसर आपके हाथ में आ गया पहले वाले का, Q upon eight epsilon naught, क्योंकि आठ क्यूब थे, हर क्यूब से Q upon eight epsilon naught जाएगा, इनको आठ बार जोड़ देंगे तो यही मिल जाएगा। बात समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। तो जब भी Gauss law लगाना हो, क्लोज सरफेस और सिमेट्रिसिटी ऐसी लगानी है कि किसी तरीके से वो सेंटर अचीव कर ले। ध्यान रखना क्यूबिक सेंटर की बात नहीं है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में क्लियर हो जाएगा, तो मैं वो भी दिखा दूंगा, एकदम महीन महीन पॉइंट, मजा आ जाएगा। दूसरी सिचुएशन देखिए, इस सिचुएशन में क्या है, ये शायद बी पॉइंट था जैसा मुझे याद आ रहा है, खैर एनीवे आप समझ गए होंगे, इसका दोनों का मिड पॉइंट, ये पोजीशन थी या गिवन था, पोजीशन गिवन, गिवन पोजीशन लिख देते हैं, गिवन पोजीशन। अब इसको ढकना है, क्लोज करना है, तो क्लोज करने के लिए मैंने एसी जैसे एक क्यूब नीचे लगा दिया और इसी के दो क्यूब ऐसे लगा दिए हमने, क्लोज हो जाएगा। अब देखिए ध्यान ये रखिएगा कि ये कोई ये क्यूबिक सिमेट्री नहीं है, समझ पा रहे हैं। यहां पर देखिए ये ए है, ये ए है, तो फ्रंटल लेंथ कितनी है, डबल ए, और ये कितनी है चौड़ाई, सिंगल ए। तो ये कुछ क्यूबॉइड टाइप का स्ट्रक्चर बन रहा है। पिछले वाले में हर तरफ से क्यूबिक सिमेट्री थी, यहां से भी टू ए था, यहां से भी टू ए था, यहां से भी टू ए था, तो ये रूबिक्स रुस्टिम मतलब ऐसा फिर से क्यूब बन गया था फाइनली। कुछ अंदाजा लग रहा है। यहां पर ये ये फिर से क्यूब नहीं बना, ये टू ए, ये ए है और ये टू ए है। लेकिन एक बात तय है कि अगर यहां इसको ढकने के बाद अगर मैं ऐसे सिमेट्री देखूं, लेटरल कह लीजिए या परपेंडिकुलर, तो जितना फ्लक्स ये निकाल रहा होगा वो आधा इधर दे रहा होगा, आधा इधर दे रहा होगा। ये बात तो तय है, क्योंकि जैसा कहानी इधर है वैसी कहानी इधर है, सेम कहानी है। तो टोटल फ्लक्स लिंक्ड है Gauss theorem के हिसाब से क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, आधी आधी करनी है। तो जब हम आधी आधी कर देंगे, आधी आधी कर देंगे तो आधी में इन दोनों को क्या मिल जाएगा, इन दोनों को मिल जाएगा Q upon two epsilon naught. अब ये दोनों तो बिल्कुल सिमेट्रिसिटी है इनके लिए, इनकी जो बात समझने के लिए, तो इनकी वैल्यू हो जाएगी एक क्यूब से जो गिवन कंडीशन थी क्यूब की, वो हो जाएगी साहब Q upon four epsilon naught. आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि चारों क्यूब थे, सिमेट्रिसिटी आपको मिल गई, तो हर क्यूब से जो वैल्यू जा रही होगी वो कितनी होगी, four Q upon four epsilon naught. और जो मैंने आपको बताने की कोशिश की कि आप अगर ऐसा सोचें कि ये सिमेट्री ले लें तो इससे आधा इधर आधा इधर, तो ये दोनों के लिए हो गया Q upon two epsilon naught. इन दोनों में सेम सिचुएशन है, जो इसके लिए प्रभाव है वही इसके लिए प्रभाव है, ऐसी सिचुएशन है। तो इसका फिर से आधा कर दीजिए तो Q upon four epsilon naught मिल जाएगा। बात समझ रहे हैं? देखिए जैसे कि मैं एग्जाम्पल समझाऊं एक और लेते हुए मजेदार, मान लीजिए एक आपके पास एक फ्लावर वास है, यानी फ्लावर पॉट है, और यहां पर कोई चार्ज रखा हुआ है क्यू। इस सिचुएशन में आपसे पूछे कि कितना फ्लक्स इससे एसोसिएटेड है, बताइए आप साहब। तो इसको बताने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सेम फ्लावर पॉट लेकर इसके ऊपर और बिठा दो, ऐसे दो फ्लावर पॉट हो गए, दो फ्लावर, क्योंकि इसकी शेप और साइज से मतलब नहीं है, दो फ्लावर पॉट से जाने वाला फ्लक्स कितना है, Q upon epsilon naught, Gauss theorem बताती है। सिमेट्रिसिटी, अब की क्यूबिक सिमेट्रिसिटी थोड़ी है, ऐसे आधा कर दो, जितना ऊपर दे रहा है उतना नीचे दे रहा है। तो इस फ्लावर पॉट से लिंक्ड फ्लक्स कितना हो गया, फ्लावर पॉट से linked flux Q upon two epsilon naught. बस थोड़ी बुद्धि चलाओ और काम बनाओ, हो गया ना ये, आधा इधर आधा इधर, बात खत्म। बात समझ में आई होगी। अगली कहानी लेके चलते हैं हम लोग फटाफट। ये ए बी सी था मेरे ख्याल से, जैसा मैं समझ पा रहा हूं ये आप समझ गए होंगे। ये यहां पे था सी, ऐसे पॉइंट। यहां पर क्या सिचुएशन बनेगी, दो क्यूब से ही बात बन जाएगी। देखिए सेंटर में आधा इधर आधा उधर, आप जान रहे हैं। तो यहां पर नेट टोटल फ्लक्स कितना है, वो है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट. इस क्यूब से लिंक्ड कितना है, Q upon two epsilon naught, है ना। बस ये आंसर हो गया। इसका डायग्राम से आप फटाफट समझते चले जा रहे हैं, मजा भी आ रहा है। अब ये सिचुएशन में कहते ये मिड पॉइंट था, इसके मिड पॉइंट पे था, ये मान लेते हैं डी पोर्शन ले लो, तो डी पोर्शन में ये फिर आपने दो से ढक दिया, तो लेटरल सिमेट्री देखिए आधा इधर आधा उधर, जबकि ये चारों तरफ से सिमेट्री नहीं है, ये नीचे आ गया है, ऊपर ज्यादा जगह है। लेकिन लेटरल सिमेट्री देखिए ऐसे करिएगा तो जो कहानी इधर की है वही कहानी उधर की है। तो टोटल फ्लक्स अब अगर हमारे हाथ में था क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो इस क्यूब के लिए कितना हो गया, Q upon two epsilon naught. बात हो जाती है खत्म। और एक बढ़िया सवाल आपको विजुलाइज करा करा पा रहा हूं मैं, मुझे इसकी खुशी हो रही है। चलिए आगे की बात करते हैं, देखते हैं आगे न्यूमेरिकल हमारे लिए क्या है। तो ये भी न्यूमेरिकल को वो हैंडल करते हैं, बड़ा अच्छा न्यूमेरिकल है। तो बच्चों करते हैं अगला सवाल, बहुत ही आसान है और मजेदार है। तो देखिए फटाफट इसको लिखा है, point charge Q is kept at centre of the cube. ये क्यूब है, इसके सेंटर पर एक पॉइंट चार्ज प्लस क्यू रखा हुआ है।
Find the flux of electric charge through the cube, ये बहुत ही आसान है, Gauss Law लगा सकते हैं, क्लोज्ड है, तो पहले वाले का आंसर आ जाएगा flux Q inside upon epsilon naught. बात समझ गए आप। Find the electric flux through one of the faces, अभी निकाला था हम लोगों ने, तो दूसरे वाले का आंसर हो गया हर फेस से, छह फेसेस है ना इसके, सबसे इक्वली जा रहा है, तो वैल्यू हो जाएगी, यहां पे मैं फेस लिख दूं तो फाइव अपॉन सिक्स, जिसे मैं लिख सकता हूं Q upon six epsilon naught. तो हर फेस से जो भी एसोसिएटेड फ्लक्स होगा वो Q upon six epsilon naught होगा। तीसरी बात, will the flux through a face change if the charge is moved inside the cube? Will the flux through the entire cube also change? Face की बात कर रहे हैं, तो यहां पर अगर हम सेंटर की जगह चार्ज को मूव कर दें कहीं और, तो हम total flux will not change, total flux will not change, लेकिन पर फेस जो जाने वाला है वो चेंज होगा। फ्लक्स एसोसिएटेड, फ्लक्स एसोसिएटेड या linked with the faces, with the faces will change. जैसा मैंने आपको बताया था कि अगर आप इसके करीब ले आएंगे तो कुछ और फ्लक्स, फ्लक्स हो जाएगा और उसमें तब्दीली होगी, लेकिन जो, जो टोटल फ्लक्स है उसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। चलिए आगे की चर्चा करते हैं और देखते हैं आगे। ये एनसीईआरटी के क्वेश्चन है, इनको भी बहुत ही शानदार तरीके से लगाएंगे, बहुत ही आसान क्वेश्चन है और आपकी बहुत ही बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी, बोर्ड में आते भी हैं। लिखा है example, the electric field components in figure 1.27 जो बनी हुई है, आर ई एक्स, मैं यहां लिख देता हूं आपको याद दिलाने के लिए, ये बड़ा बड़ा दिख जाए, ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स फील्ड की कहानी है। ई वाई कंपोनेंट या ई जेड कंपोनेंट शून्य है। कहने का मतलब है कि अगर ये एक्स एक्सेस है, देखिए ये एक्स एक्सेस इधर है, वाई इधर है, जेड इधर है, तो एक्स की दिशा में तो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड है, वाई की दिशा में या जेड की दिशा में इलेक्ट्रिक फील्ड शून्य है, तो केवल इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा एक्स की दिशा में है। बहुत सुंदर। इन विच अल्फा की वैल्यू दे रखी है 800 with proper units, newton per coulomb और मीटर हाफ जो भी लिखा है। कैलकुलेट ए, अच्छा कैलकुलेट क्या करना है, the flux through the cube, इस क्यूब से टोटल फ्लक्स कितना होगा, और दूसरा the change within the cube, the sorry the charge कितना है क्यूब के अंदर इनसाइड, वो भी लिखना है। एज्यूम करना है ए की वैल्यू 0.1 मीटर आपको दिख रही होगी, ये ए दे रखा है। अब यहां पर देखिए, मैं थोड़ा सा आपको दिखाने की कोशिश करता हूं, ये एक क्यूब है और यहां ये ओरिजिन है, तो ओरिजिन से ए डिस्टेंस दूर ये पहला फेस है, ये तो आप समझ गए। लेकिन अगर ये जो ये जो आपको दिख रहा है क्यूब, रेड आगे कर दूं जैसे कैमरे में थोड़ा अच्छा दिख सकता है, तो यहां पर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा है, देखिए है ना, ऐसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड है क्योंकि वाई कंपोनेंट या जेड कंपोनेंट शून्य है, तो ऐसे जाने में ये जो चार फेसेस हैं इसमें तो कोई पेनिट्रेशन देखिए है ही नहीं, क्योंकि देखिए ये निकल गया ना ये, और इसको एक और तरीके से समझा जा सकता है, पेनिट्रेशन तो है नहीं। दूसरा ये समझ सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर इन चार फेसेस के लिए, एक यहां से देखिए, एक दो तीन बॉटम टॉप और साइड वेज वाले, ये सामने ये पीछे वाला, सामने और पीछे वाला। तो यहां पर जब इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर ऐसे होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर है, तो इसका नॉर्मल वेक्टर किधर होगा, इस तरफ होगा। इसी तरह इसी तरह इस वाले का नॉर्मल इस तरफ, और इस वाले का नॉर्मल बाहर की तरफ, और इस वाले का नॉर्मल इधर की तरफ। तो नॉर्मल और इलेक्ट्रिक फील्ड में कितना एंगल बन रहा है, 90 डिग्री। तो जब आप E डॉट डी एस लेंगे तो उसमें ई डी एस या जो भी लेते हैं कॉस कॉस 90 डिग्री लिखेंगे तो वैल्यू आ जाएगी जीरो। तो नॉर्मल वेक्टर जब इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर से 90 डिग्री का एंगल बनाता है तो flux associated with with that surface will be शून्य। बात समझ में आ गई आपको। और दूसरा सिंपल बात समझ भी सकते हैं कि पेनिट्रेशन ही नहीं है, जब इसमें पेनिट्रेशन नहीं, इसमें पेनिट्रेशन नहीं, नीचे वाले में नहीं, साइड वाले में, बाजू वाले में नहीं, तो खेल खत्म। तो ये जो चार हैं, ये एक दो तीन चार, इसमें कोई भी फ्लक्स एसोसिएटेड नहीं है। जो कांड होना है वो केवल इस फेस में और इस बाजू वाले फेस में होना है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा है। बात पकड़ में आ रही है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रहा है। तो इस फेस की जिक्र करेंगे, इसको लेफ्ट फेस बोल देते हैं और इस वाले को राइट फेस बोल देते हैं। बात आप पकड़ पा रहे होंगे, इसको हम फटाफट कैलकुलेट करके निकाल देते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट फेस में क्या होगा, काफी बड़ा लिखा हुआ है लेकिन यही लिखता हूं मैं और आगे इस्तेमाल करूंगा, कोई और कलर ले लूं क्या, चलो खैर। Electric field at at left face, left face मतलब ये लेफ्ट है, आपको बता दिया है। तो लेफ्ट फेस में क्या होगा, अल्फा और x की वैल्यू क्या हो गई, दिस इज x की वैल्यू हो गई a, क्योंकि यही तो x डायरेक्शन में बढ़ रहे हो, तो इसकी जगह लिख दो a की पावर हाफ। ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स हो गया लेफ्ट का। और इसी तरह मैं राइट की बात करूं, राइट मतलब ये वाला पार्ट, तो यहां मैं ये डिस्टेंस a चले थे और a डिस्टेंस और आगे आ गए हो, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया है यहां तक, मतलब तो ये कितना हो गया है टू ए। तो यहां लिखोगे अल्फा और टू ए की पावर हाफ। ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया कौन सा, राइट साइड में, अल्फा टू ए की पावर हाफ। अब करस्पॉन्डिंग फ्लक्सेस निकाल लेते हैं, थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा, जगह नहीं दिख रही है, तो यहां कहीं लिखते हैं फ्लक्स। सपोज करिए लेफ्ट साइड का ले रहे हैं, तो फ्लक्स लेने में क्या करते हो, E L dot ds लेते हो। अब यहां पर E L डॉट ds लोगे तो ये नॉर्मल वेक्टर देखिए इस तरफ है और इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, तो दोनों में कितना एंगल बन गया 180 डिग्री। वैसे भी पहले हम लोगों ने सीखा था कि जब कभी क्लोज सरफेस में एंटर करता है फ्लक्स तो निगेटिव होता है इसी कारण से, और जब एग्जिट करता है तो पॉजिटिव होता है। खैर इन दोनों के बीच में कितना एंगल बना 180 डिग्री, और कॉस 180 डिग्री कितना होता है माइनस वन। आप ये समझ रहे हैं तो इसको क्या लिख देना चाहिए मैं, ई एल डेल्टा एस और कॉस 180, यानी वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस ई एल डी एस। अब ई एल तो लेफ्ट वाला है वो लिख दो यहां पर, तो ये अल्फा माइनस के साथ बहुत ही आराम से, बहुत सरल सवाल, माइनस अल्फा ए की वैल्यू हाफ, और अभी एस को हम एस लिखे रहने देते हैं, बाद में चेंज कर लेंगे क्योंकि याला पार्ट का एस और याले पार्ट का एस सेम रहने वाला है। इसी तरीके से मैं कलर चेंज करता हूं, फ्लक्स ले लूंगा associated with the right surface, तो E right dot delta S. तो यहां पर इनके बीच का देखिए, यहां पर नॉर्मल इस डायरेक्शन में और इलेक्ट्रिक फील्ड भी इस डायरेक्शन में है, तो थीटा कितना हो गया शून्य और कॉस जीरो होता है वन, ये आपको पता ही है। तो इस वजह से इसको लिखोगे ई एल डी एस मतलब डेल्टा एस और कॉस जीरो डिग्री, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी positive in nature, E L D S. L नहीं लिखना चाहिए, राइट चल रहा है हमारा, तो ये राइट है, ये राइट और राइट, राइट की वैल्यू अलग है। तो यहां पर वैल्यू हो गई अल्फा टू ए की power half into delta S. ध्यान रखिएगा ए की वैल्यू 0.1 मीटर दे रखी है, यहां पे लिख देता हूं ए की वैल्यू 0.1 मीटर दे रखी है। अब जब इसका एरिया निकालोगे तो ए स्क्वायर लिखोगे। तो आगे चलते हैं, नेट फ्लक्स की बात आई, ये दो फ्लक्स तो निकाल लिए, तो नेट फ्लक्स कितना होगा इसकी चर्चा करते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं। तो नेट फ्लक्स, जी हाँ, तो net flux associated with the cube, SO या linked with the cube, associated with the cube, इसकी बात करते हैं। तो ये फाई कह देते हैं राइट साइड वाले में, क्योंकि ये एक स्केलर क्वांटिटी है, कोई सीधे जुड़ जाती है, कोई टेंशन की बात नहीं। तो यहां पर आप वैल्यूज को ऐड कर दीजिए, राइट साइड वाली ले लेते हैं अल्फा टू ए की power half into delta S minus जोड़ा ना अल्फा ए की power half into delta S, ये ऐड कर दिया। अब इसमें जो जो वैल्यू आ रही है कॉमन कॉमन निकाल लो, तो अल्फा कॉमन आ रहा है, डेल्टा एस कॉमन आ रहा है, साथ में ए की पावर हाफ कॉमन आ रहा है, यहां बच जाएगा रूट टू माइनस वन। ध्यान से देखिए ये वैल्यू आती दिख रही है। अब इसके आगे जो डेल्टा एस था इसकी वैल्यू देखते हैं कितनी आएगी, तो डेल्टा एस हो जाएगा ए इंटू ए यानी कि ए स्क्वायर। तो यहां पर अगर मैं लिखूं तो alpha A square into A की power half root two minus one. फिर आगे थोड़ा लेके चलें नेट फ्लक्स के रूप में, तो ये दो में आप आधा जोड़ोगे तो फाइव बाई टू आ जाएगा, तो alpha A five by two root two minus one. Value put कर देते हैं, अल्फा की वैल्यू एट हंड्रेड दे रखी थी, एट हंड्रेड, इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट वन दे रखी थी, फाइव बाई टू और रूट टू माइनस वन। ये सारा कैलकुलेशन आप कीजिए, जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी one point zero five newton metre square per coulomb. और ये नेट फ्लक्स है जो कि लिंक्ड है आपके क्यूब से। ये पहला आंसर है, ऐसे एग्जाम में आएगा। ये आपका पहला आंसर आ गया कि flux linked with the cube. अब ये पूछा था कि कितना चार्ज इनसाइड है, ये तो और ही सरल है। Gauss Law से हमें पता है नंबर टू वेरिएंट में कि फ्लक्स की वैल्यू जो वो होती है नेट क्लोज सरफेस के साथ, वो Q inside upon epsilon naught होती है। क्यू नेट आप निकाल ही चुके हो, तो Q inside upon epsilon naught will be equal to one point zero five, यानी क्यू इनसाइड अगर निकालना है तो एप्सिलॉन नॉट इंटू one point zero five, तो एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू डाल दो यहाँ पे, तो वैल्यू हो गई eight point eight five four into ten की पावर माइनस ट्वेल्व कुलाम, और इसको कैलकुलेट करोगे तो nine point two seven into ten की पावर माइनस ट्वेल्व कुलाम आपका आंसर आ जाएगा। देखिए क्लियर हो गया मामला ले देखिए, ये पूरा सवाल कितने मधुर संबंधों के तहत आपने सॉल्व कर दिया, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप नोट कर लीजिए फटाफट, अगला सवाल और लेंगे। बिल्कुल ये वीडियो अपने आप में ऐसा संपूर्ण होना चाहिए कि Gauss Law को किसी भी एंगल से आप करें सब कुछ समझ में आवे। ये नोट कर लिया होगा वीडियो पॉज करके, आगे लेके जाते हैं, वीडियो पॉज करके नोट कर लें। ये यहाँ पर मेरे ख्याल से ये आ गया है और ये नोट कर लें आप, और आगे लेके चलते हैं। ये वीडियो पॉज करें और नोट कर लें। इस तरह से क्वेश्चन किया जा सकता है। चलते हैं हम लोग एक एनसीईआरटी के अगले क्वेश्चन पर, पर भी, वो भी एक क्वेश्चन देखते हैं। ये भी एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाला सवाल है, बहुत सरल। फटाफट लगाते हैं इसको भी बेटा। तो लिखा है electric field is uniform, electric field uniform है in the position positive x direction, positive x direction में एक्स के लिए and uniform with the same magnitude but in the negative direction, x direction में क्या है, नेगेटिव एक्स में है।
यानी अगर मैं ऐसी बात कर दूं तो पॉजिटिव और नेगेटिव एक्स का ये मतलब है इस डायरेक्शन में Electric फील्ड ऐसा है और इस डायरेक्शन में Electric फील्ड ऐसा है, ये बोल रहा है। ये कितना है बताएगा अभी। It is given that E is equal to 200 I positive x के लिए, जब E की वैल्यू 200 आई है जब x की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो इधर वाले के लिए, और E की वैल्यू माइनस दो सौ आई है जब x की वैल्यू लेस देन जीरो है आई कैप। तो इधर वाले के लिए Electric फील्ड, इधर मैग्नीट्यूड सेम है, डायरेक्शन घुमा दिया है इसने। ठीक है साहब। ए राइट सर्कुलर सिलेंडर ये बना हुआ है नीचे, cylinder of length 20 centimetre, 20 centimetre और radius 5 centimetre, has its centre at the origin. ये सेंटर पर ओरिजिन है, ओरिजिन पर सेंटर है, और ये एक्स वाई जेड आप समझ सकते हैं, एक्स इधर है वाई इधर है, इसी की चर्चा कर रहा है। Origin and it axis along the x axis, और एक्सिस की क्या है, एक्स एक्सिस में है। So that one face is at equal to plus ten centimetre, एक फेस इसका पड़ रहा है एक्स बराबर टेन सेंटीमीटर पे प्लस टेन पे, और दूसरा जहां तक माइनस टेन पे पड़ रहा है, तो दूसरा वाला पड़ रहा है माइनस टेन सेंटीमीटर पे दूसरा फेस। अब आगे पूछ रहा है निकालना क्या क्या है, what is the net outward flux through each flat faces. ये जो फ्लैट फेसेस हैं भाई, फ्लैट फेसेस कैसे होंगे, ये देखिए डब्बा है, सिलेंडर है, तो फ्लैट फेस ये और ये, तो इससे फ्लैट फेसेस में what is the net outward flux through each flat faces, इन दोनों से अलग अलग कितना एसोसिएटेड है। दूसरा, what is the flux through this side of the cylinder, ये जो साइड है इससे फ्लक्स कितना लिंक्ड है, अभी निकाल देंगे, जो कर्व वाली साइड है ना मुड़ी हुई, ये इससे कितना लिंक्ड है, जीरो है दिख ही रहा है, लेकिन फिर भी। What is the net outward flux through the cylinder, total cylinder से कितना फ्लक्स आउटवर्ड है, and what is the net charge inside the cylinder, और चार्ज के अंदर कितना नेट चार्ज है ये भी बताना है। चार बातें बतानी है, तो इसको लेके हम लोग चलते हैं। पहली बात यहीं लगाने की कोशिश करते हैं, फेसेस की बात कर रहा है, लेफ्ट और राइट दो फेसेस का नाम दे देते हैं कलर बदलते हुए, तो इसको बोल देते हैं लेफ्ट फेस, इसको बोल देते हैं राइट। तो फ्लक्स हमारा पहले वाले में फ्लक्स हमारा लेफ्ट वाले फेस से कितना हो जाएगा, E डॉट डी एस की कहानी लगाएंगे हम लोग। अब यहां पर देखिए आप देख पा रहे हैं Electric फील्ड, क्योंकि x की डायरेक्शन निगेटिव है, इधर Electric फील्ड है, ये देखिए इसने बोला था ना minus two hundred I x जब निगेटिव हो, जब x negative हो, तो इस डायरेक्शन में E की डायरेक्शन देखिए इधर, और साथ में जो एरिया वेक्टर होता है वो तो आउटवर्ड डायरेक्शन में होता ही है।
वो भी इधर। अब इस एरिया वेक्टर को ना, अगर मैं एरिया वेक्टर कह रहा हूं तो इसके मैग्नीट्यूड को, और क्योंकि ये माइनस आई के डायरेक्शन में है, इसको माइनस आई कैप भी लिखा जा सकता है। समझना मेरी बात, इस ये तो वेक्टर है तो वेक्टर होना चाहिए, तो डेल्टा एस मैग्नीट्यूड और माइनस आई कैप इस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब यहां पर आप ई की वैल्यू माइनस टू हंड्रेड आई लगा दो और साथ में डेल्टा एस वेक्टर की वैल्यू लगा दो, डेल्टा एस और ये माइनस आई लिख देता हूं फिर से एक बार, ये लगा दो। तो ये देखिए माइनस आई माइनस मिलके हो गया प्लस, और आई स्क्वायर होता है हमेशा प्लस वन, तो वैल्यू हो गई 200 डेल्टा एस। बिल्कुल आराम से, कोई टेंशन ही नहीं है। अब डेल्टा एस की वैल्यू कितनी ये निकाल लेते हैं, तो 200 तो 200 रहा और रेडियस जितनी है वो पाई आर स्क्वायर कर दो, तो रेडियस इज 5 सेंटीमीटर, तो लिखा 5 और सेंटीमीटर को मीटर में चेंज किया 0.05 का स्क्वायर। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिए, करीब करीब आपका आ जाएगा 1.57, 1.57 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम। ये लेफ्ट साइड से आपका फ्लक्स एसोसिएटेड हो गया। तो बच्चों जैसे हम लोग कर रहे थे तो ये तो लेफ्ट साइड का हो गया। अब राइट साइड का जिक्र करो तो राइट साइड में देखिए एरिया वेरिया सेम है, बस इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर देखिए और डेल्टा एस का भी वेक्टर जो नॉर्मल वेक्टर है, दोनों का डायरेक्शन एक ही है, यानी इसका जो फ्लक्स है 1.57 है प्लस और उसका भी 1.57 प्लस का आ जाएगा राइट साइड वाले का। यही पूरी कहानी आप करेंगे, क्योंकि यहां पर भी राइट साइड में देखिए दो टू हंड्रेड आई लिखा हुआ है ना, तो इसको भी E dot D S, colour बदल लेना चाहिए मुझे, और यहां पर आ जाएगा 200 आई, और इसको लिखना चाहो तो डेल्टा एस इंटू आई लिख सकते हो, थोड़ा सा ऊपर लिखे जाते हैं, और आप आप जान ही रहे हैं 200 डेल्टा एस और डेल्टा 200 डेल्टा एस की वैल्यू आपने निकाली है, तो ये अगेन 1.57 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम इसका आंसर आ जाएगा। तो पहला वाला भी पॉजिटिव हो गया और दूसरा वाला भी पॉजिटिव हो गया। अब अब ये बोल रहा था सेकंड वाला क्या निकालना था ये देख लेते हैं, यहां लिखा हुआ है बी में बोल रहा है what is the flux through the side of the cylinder. तो साइड ऑफ द सिलेंडर में ये ए था, मैं बी का जिक्र करूं तो क्या हो जाएगा जीरो। क्यों? क्योंकि साइड में कहीं भी आप पैच लेने जाएंगे कोई भी एरिया, तो वो एरिया देख रहे हैं ना परपेंडिकुलर, जैसे यहां की बनाया है, यहां पे परपेंडिकुलर एरिया ऐसे चला गया है और इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है, इस डायरेक्शन में माइनस एक्स में इस तरीके से है। इसको मिटाना थोड़ा मुश्किल होगा बेटा, चलिए मिट गया शायद।
अगर इस डायरेक्शन की बात करें तो यहां की बात करो तो ये देखिए डेल्टा एस इधर है, एरिया वेक्टर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर 90 बन रहा है। यहां की बात करें तो डेल्टा एस हमारा इधर है, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड की बात की जाए तो तब भी 90 बना रहा है। तो जब डेल्टा और इलेक्ट्रिक फील्ड में 90 डिग्री का एंगल बनेगा तो कर्व सरफेस पे कुछ नहीं निकलेगा। और वैसे भी आप जानते हैं जब इलेक्ट्रिक फील्ड कोई भी चीज पेनिट्रेट ही नहीं कर रही कर्व सरफेस में, तो कर्व सरफेस से लिंक्ड फ्लक्स विल बी जीरो। तो यहां पर एरिया वेक्टर के बीच में एंड इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में है zero degree angle, zero degree 90 degree angle, तो ये 90 डिग्री एंगल हो जाएगा। S theta is equal to 90 degree लिख दो, ज्यादा समझ में आती है बात। सी पार्ट देखते हैं क्या निकालना था। सी में निकालना है what is the net outward flux through the cylinder. Cylinder से नेट आउटवर्ड फ्लक्स कितना, दोनों फ्लक्स को जोड़ मारो, करना क्या है इसमें। तो ये जो फ्लक्स नेट या total flux of left flux, flux of right, दोनों का 1.57 आया था, तो 1.57 प्लस 1.57, तो दोनों को जोड़ोगे तो 3.114 न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम, ये आपका आंसर मिला कि जो फ्लक्स बाहर निकल रहा है वो कितना है। फिर पूछा था जहां तक डी में कि इसके अंदर चार्ज कितना है, तो आप जानते ही हैं कि फ्लक्स नेट में Gauss law के हिसाब से Q inside upon epsilon naught लिखा जाता है। तो यहां से फ्लक्स तो आपको पता ही है, तो this is Q inside upon epsilon naught इस फ्लक्स के बराबर है। तो Q inside कितना हो गया, 3.14 into eight point eight five four into ten की पावर माइनस टू कूलाम। तो वैल्यू आ गई two point seven eight into ten की पावर माइनस इलेवन कूलाम, ये आंसर आ गया। देखिए तो ये जो चारों पार्ट थे बड़े आसानी से किए जा सकते हैं कोई, और यही सब घूम फिर के आएगा आपका NEET JEE तक। आपकी बात करें कॉन्सेप्चुअल लेवल पे इतना सीख लेंगे तो कभी कोई हिलेंगे नहीं। बाकी एप्लीकेशन की इसकी वीडियो अगले पार्ट में आएगी, ये आप इसको नोट कर लीजिए बेटा पॉज करके, और फिर एक सवाल और लेते हैं, तब उसके बाद हमारा बात कंप्लीट होगा बेटा। तो मेरे ख्याल से आपने नोट कर लिया होगा। अगले सवाल की तरफ चलते हैं बेटा हम लोग। ये अगला सवाल है जो मैं चाह रहा था आपको कराना, बहुत ही सरल सवाल है लेकिन इंपॉर्टेंट लगा, मैंने कहा करा दूं आपको। तो इस सवाल में कॉन्सेप्चुअल है। तो देखिए बच्चों, consider two hollow concentric spheres S1 and S2। ये हॉलो स्फीयर है, ये S1 है, दिख रहा होगा आपको S1, और ये बाहर वाला S2। इनक्लोजिंग चार्ज, अंदर चार्ज 2Q है, जैसा दिख रहा है, मैं बड़ा सा फिगर भी बना दूं। यहां पर 2Q charge है कहीं पर S1 के लिए, एक और हमारा है S2, और अगला चार्ज 4Q इधर को है।
पूछ रहा है find out the ratio of the electric flux through them. तो फ्लक्स वन से फ्लक्स वन यानी एस वन से रिलेटेड फ्लक्स कितना होगा, इससे Gauss law के हिसाब से हमको पता है Q inside upon epsilon naught, Q inside कितना टू क्यू, तो ये हो गया two Q upon epsilon naught. Flux two की बात करें जो इस एस टू वाले सरफेस से एसोसिएटेड होगा, तो Q inside upon epsilon naught फिर लगाओ, Q inside में दो और चार दोनों मिल गए, तो आप टोटल चार्ज क्या हो गया two Q plus four Q upon epsilon naught, यानी six Q upon epsilon naught. ये फ्लक्स, अब फ्लक्स का रेशियो पूछ रहा है तो Q one upon Q two कर दो, उसमें क्या है, तो Q one upon phi one upon phi two, तो phi one upon phi two आप करोगे तो two Q upon epsilon naught और six Q upon epsilon naught, cancel किया तो टू बाई थ्री वैल्यू बची, यानी टू बाई सिक्स वैल्यू बची, यानी वन बाई थ्री इसका आंसर आ गया। तो phi one upon phi two जो कि फ्लक्स का रेशियो है, ये कितना आ रहा है वन अपॉन थ्री। दूसरा क्या पूछ रहे हैं, how will the electric flux through the sphere S one, ये ये अंदर वाला, change if a medium of dielectric constant epsilon r is introduced in the space inside S1 in place of air, in place of air, deduce the necessary expression. ये बहुत ही सरल सी बात है। इन्होंने क्या किया है, इस कलर बदल देता हूं, ये अंदर वाले में डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट भर दिया है और उसकी रिलेटिव परमिटिविटी ई आर बता रहे हैं, जिसे हम लोग के भी कहा करते हैं। हमने सीखा है बहुत अच्छे से कि रिलेटिव परमिटिविटी, परमिटिविटी अगर डाल दीजिए, के डाल दीजिए, मीडियम डाल दीजिए, तो Q inside upon K epsilon naught हो जाता है। तो इसके लिए फ्लक्स कितना हो जाएगा, अगर मैं लिखूं, अब हो जाएगा फ्लक्स वन के लिए जो कि अब मीडियम में है, इसकी वैल्यू हो जाएगी net charge Q, Q inside upon K epsilon naught होता था, तो Q inside हो गया टू क्यू और K का मतलब एप्सिलॉन आर ही, एप्सिलॉन आर ही होता है, तो ये हो गया epsilon R into epsilon naught, ये आंसर आ गया। देखिए बस ये इसलिए कि कहीं पर सवाल आ जाए तो आप आसानी से कर पाए, इसको नोट कर लीजिए, बहुत ही आसान सवाल है, बस फंडे थोड़े क्लियर होने चाहिए। ये देखिए इसको नोट कर सकते हैं पॉज करके, इसको फिर ऊपर ले जाता हूं, यहां नोट कर सकते हैं। तो वीडियो पॉज कीजिए, नोट कर लीजिए। मुझे उम्मीद है कि ये पूरा लेक्चर आपके लिए हाईली फ्रूटफुल रहा होगा। Gauss's Law क्या होता है, क्या बेनिफिट्स हैं ओवर कूलॉम्ब्स लॉ है, तो कूलॉम्ब्स लॉ ही का बड़ा भाई, बड़ा भाई छोटा भाई यानी सगा भाई, लेकिन उसमें खासियत क्या है, कब लगाते हैं और क्या प्रॉपर्टी, सब कुछ इसके अंदर आप जान जाते हैं। उम्मीद है वीडियो बहुत ही बढ़िया रहा होगा। Thank you very much. Video को सीक्वेंस में देखते जाइए, हाई कॉन्सेप्ट लेवल बनाइए, बोर्ड भी क्लियर होगा, बहुत ही शानदार, NEET और JEE भी निकलेगा। Thank you very much, wish you all the best.